तो आज कुछ सवाल मेरे भी होंगे क्योंकि मैं भी बहुत क्यूरियोसिटी रखता हूँ इस सेक्टर के लिए, जो हेल्थ सप्लीमेंट वाला सेक्टर है, और बहुत सारे लोगों ने करीब 40-50 सवाल पूछे हैं और सारे सवालों का जवाब देना तो मुमकिन नहीं होगा क्योंकि बहुत सारे ऐसे सवाल होंगे जिनके लिए बहुत ज्यादा डिस्कशन चाहिए। तो धीरे धीरे हम आप सबके सारे सवालों को कवर करेंगे, लेकिन जिस तरह का इंटरेक्शन होगा मुझे लगता है आप सबको अपने सवालों का जवाब मिल जाएंगे। एक छोटा सा सवाल के साथ मैं शुरू करूंगा क्योंकि हम बहुत सारे प्रोडक्ट का रेंज रखते हैं, उसमें से कुछ प्रोडक्ट का या फिर लोगों को भी पता होगा कि आज के जमाने में सप्लीमेंट वाला शब्द से सारे लोग वाकिफ हैं। कुछ शब्द ऐसे भी होते हैं कि nutraceutical, food supplement, nutrition, sir ये जो सारे शब्द है इसमें कोई ना कोई डिफरेंस तो जरूर होगा। तो मैं चाहूंगा कि हम और सारे दर्शक पहले ये समझे सप्लीमेंट, न्यूट्रिशन, न्यूट्रास्यूटिकल, ये सारे शब्दों का एक्चुअल मतलब क्या होता है।
आ, जी, बहुत कॉमन सा सवाल है इशफाकुर जी। और आ, देखिए, आ, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट इंपॉर्टेंट चीज मैं आपके साथ शेयर करना चाहता हूं। जितने भी लोग nutraceutical, food supplement, dietary supplement, जो भी आप ये वर्ड सुनते हो, आ, ये बहुत सा जनरल से वर्ड है जो आज हम आपके साथ एक्सप्लेन करने वाले हैं। सबसे बड़ी आ, आ, इंडिया में दिक्कत क्या है कि हम फूड सप्लीमेंट को मेडिसिन की तरह देखते हैं, क्योंकि ये जनरली कैप्सूल की फॉर्म में, समटाइम पाउडर की फॉर्म में, टैबलेट की फॉर्म में दिखते हैं, तो इसलिए जनरली इंसान इनसे कंफ्यूज हो जाता है कि ये मेडिसिन तो नहीं है। सो ये सबसे बड़ा सवाल आता है। देखिए, नाम क्या है, डाइटरी सप्लीमेंट। डाइटरी का मतलब डाइट, सप्लीमेंट किसी चीज को बढ़ाना। देखिए, आप बचपन में एक टीवी देखते थे, ब्लैक एंड व्हाइट के टाइम का जमाने की मैं बात कर रहा हूं, जब उस टाइम पे एक डिम लाइट की बहुत प्रॉब्लम होती थी, तो हमारे टीवी के साथ हम एक स्टेबलाइजर को कनेक्ट करते थे, आपको याद होगा शायद, उसको बढ़ा देते थे।
जी जी।
जब टीवी सही से नहीं चलता था तो लाइट की वजह से नहीं चलता था, तो हम वोल्टेज को ऐसे घुमा घुमा के उसकी हाई वोल्टेज कर देते थे कि हमारा टीवी अच्छे से चल पाए। तो सेम लाइक that कि हम जो खाना खा रहे हैं आज, वो हमारी बॉडी में एक तरीके से डिम लाइट दे रहा है, यानी कि हमारी बॉडी में कुछ कमियां रह जाती हैं आज के खान पीन की वजह से या लाइफस्टाइल की वजह से। लाइक आज आप डाइटरी फाइबर पूरे नहीं ले रहे, मैदा खा रहे हैं या फ्राई वाली चीजें ज्यादा खा रहे हैं, या हम प्रोसेस फूड की तरफ, पैक फूड की तरफ ज्यादा, रेडी टू सर्व की तरफ ज्यादा हैं, और या हमारा एक्सरसाइज ना कर पाना, ये सारी चीजें कहीं ना कहीं हमें हमारे फूड यदि प्रॉपर भी ले रहे हैं तो उसका डाइजेशन की प्रॉब्लम हो सकती है। यदि हम आ, अच्छी तरह खा रहे हैं बट उसकी प्रोसेसिंग यदि आपने फ्राइंग कर दी तो उसमें भी आपकी डेफिशिएंसी होने के चांसेस है। सो मोर ओवर आपकी बॉडी में आपकी जो पूरी एनर्जी पहुंचनी थी, आपकी जो लाइट पहुंचनी थी, वो पूरी लाइट नहीं पहुंच पहुंच पा रही। तो आपको अब वो जमाना याद आ रहा होगा, तो आपकी बॉडी को भी वो स्टेबलाइजर की जरूरत है जो वोल्टेज बढ़ा के आपकी पूरी, आपको पूरी पिक्चर दिखा पाए, आपकी, आपको जो आप चाहते हैं उस तरीके से एनर्जी आप में रह पाए और आपकी बॉडी प्रॉपर तरीके से फंक्शन कर पाए। सो डाइटरी सप्लीमेंट यानी कि आपके डाइट में कुछ और चीज एक्स्ट्रा एड ऑन करना जो आज के टाइम में आपकी जरूरत है, तो इसको बोलते हैं डाइटरी सप्लीमेंट। डाइट के डाइट में जो कमियां रह गई उसको एक्स्ट्रा करना जो आपकी रिक्वायरमेंट है। सपोज करो कि भाई आप, आपको सबसे ज्यादा डाइटरी सप्लीमेंट को यूज करने में डेफिशिएंसी ही नहीं, आप सपोज करो आप एक्सरसाइज करते हो या स्पोर्ट्समैन हो या जिम में जाते हो, तो आपकी जनरल आदमी से प्रोटीन की नीड ज्यादा हो जाएगी, प्रोटीन की नीड ज्यादा हो जाएगी।
ओके।
या आप जैसे 40 साल की एज में हो, आपको कैल्शियम ज्यादा चाहिए, विटामिन डी ज्यादा चाहिए। अब 100 एम एल दूध में, मिल्क में, 100 एम एल मिल्क में कैल्शियम कितना होता है? 120 मिलीग्राम से 130 मिलीग्राम, वेरी करता है ब्रीड टू ब्रीड, इतना ही वेरी करता है। यानी कि 1 लीटर पिएंगे तो लगभग हमें 1 ग्राम के आसपास आपका, हमें 1 ग्राम से लेके 1200 एमजी तक हमें ये कैल्शियम मिल सकता है। पर 1 लीटर में एनर्जी कितनी मिल जाएगी? 1 लीटर में आपकी ऑलमोस्ट दिन की 60 से 70% कैलोरी आपने ले ली। कितने एमजी के लिए? 1200 एमजी कैल्शियम के लिए। बट यदि आप वही कैलोरी को नहीं लेना चाहते क्योंकि आपका वेट ज्यादा होना, फिजिकल एक्टिविटी कम हो जाना, ये तो और भी ज्यादा वेट बढ़ा देगा, तो आपको कुछ ऐसा कॉन्सेंट्रेट चीज की जरूरत है जो आपकी उस सप्लाई को पूरा कर दे बिना कैलोरी दिए। तो यहां पे भी आपका डाइटरी सप्लीमेंट काम करेगा। आप यदि मसल ज्यादा गेन करना चाहते हैं, आप जनरल डाइट ले रहे हैं, बट आपने यदि सप्लाई बढ़ा दी प्रोटीन की, सप्लीमेंट जो हम ले रहे हैं, तो आपकी मसल में इफेक्ट आना स्टार्ट। यानी कि हम कोई हमारा टारगेट भी है किसी चीज को, वहां पे भी डाइटरी सप्लीमेंट आप कोई उसकी उस पर्टिकुलर जो रिक्वायरमेंट है उसको पूरा कर सकते हैं और आज आपको एक अच्छी तरीके से आप अपने आप को मैनेज कर सकते हो लाइफस्टाइल के अकॉर्डिंग। सो इसलिए डाइटरी सप्लीमेंट 20 से 25 साल पहले इसकी अहमियत नहीं थी, क्योंकि लोग कस्टमाइज लाइफ नहीं जी रहे थे, सब नॉर्मल नेचर के साथ जीते थे। आपको याद होगा सभी हमारी एज में जो बचपन बीता है वो सब बिना एसी के बीता है, बिना हो सकता है पंखे के बीता हो, दोपहर को आपने अपने पेड़ के नीचे खटिया डाल के सोए हो, तो वो वाला टाइम गया। अब आप कस्टमाइज हैं, आप अब आप, आप एक अलग लाइफ जी रहे हैं, तो उस लाइफ को मैनेज करने में आपका जो नेचुरल डाइट है उसका एड ऑन आपको चाहिए।
एड ऑन में आपका वो सप्लाई जो है वो डाइटरी सप्लीमेंट दे रखा है, यानी कि डाइट को एडवांस फॉर्म में ले पाना। अब यहाँ पे सवाल आता है जी, न्यूट्रास्यूटिकल भी हम लिखा देखते हैं किसी चीज पे, न्यूट्रास्यूटिकल भी डाइटरी सप्लीमेंट का एक छोटा सा पार्ट है। अब डाइटरी सप्लीमेंट क्या है? Vitamins, minerals, protein, omega fatty acid, ये क्या है? ये डाइटरी सप्लीमेंट है। अब वही आप करक्यूमिन खा रहे हैं, है तो वो भी आपका फूड से आया हुआ हिस्सा। आप, आप अश्वगंधा खा रहे हैं, जैसे के एस एम सिक्सटी सिक्स है, वो भी फूड से आया हुआ एक, एक बना हुआ एक प्रोडक्ट है, बट उसमें और सप्लीमेंट में फर्क क्या है? डाइटरी सप्लीमेंट में और न्यूट्रास्यूटिकल में फर्क क्या है? हम किसी पर्टिकुलर चीज को कॉन्सेंट्रेट करके पर्टिकुलर चीज के लिए हम कोई चीज लें, एज ए फार्मा की तरह वो बिहेवियर करें। जैसे स्ट्रेस रहता है, आप हार्मोन इनबैलेंस रहता है, तो हम क्या कर रहे हैं, के एस एम सिक्सटी सिक्स को दे पा रहे हैं, तो वो क्या है, है तो फूड का हिस्सा, पर न्यूट्रा न्यूट्रिशन के साथ फार्मा न्यूट्रास्यूटिकल यानी कि फार्मा फिजियोलॉजिकल इफेक्ट उसका पड़ रहा है बॉडी पे, एक स्पेशल इफेक्ट आ रहा है। तो डाइटरी सप्लीमेंट की छोटी छोटी ब्रांच है, फंक्शनल फूड हो गया हमारा, न्यूट्रास्यूटिकल हो गया, फंक्शनल फंक्शनल फूड जैसे योगर्ट आप खाते हो, फर्मेंटेड फूड खाते हो, फंक्शनल किसी एक फंक्शन को कैरी करके चल रहा है, यानी कि डाइजेशन को कैरी करके चल रहा है। प्रोबायोटिक आप खा रहे हैं तो वो फंक्शनल फूड है। न्यूट्रा कोई एक हर्ब्स आपने लगातार यूज की, न्यूट्रिशन भी दे रहा, पर physiological effect, curcumin anti inflammatory उसका फार्मा वाला इफेक्ट आपको पड़ रहा है। But these are not medicine, ये मेडिसिन नहीं है, ये फूड से ही ड्रीवन चीजें हैं। डाइटरी सप्लीमेंट माँ है और इसके बच्चे कोई न्यूट्रास्यूटिकल के रूप में, कोई फंक्शनल फूड के रूप में है। इस तरीके से आप इसको समझ सकते हैं, बट ये मेडिसिन नहीं होती।
Okay,
Back to you.
thank you so much. तो बहुत क्लियर हो गया। तो अगर हम लोग शॉर्ट में समझे तो हम लोग ये कह सकते हैं कि माई नाइनटी एक डाइटरी सप्लीमेंट है, लेकिन केएसएम एक न्यूट्रास्यूटिकल है। क्या मैं सही हूँ sir?
Yes, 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 yes.
Very nice sir. एक सवाल अभी आपने कहा भी था कि पिछले 15, 20, 30 साल के दौरान डाइटरी सप्लीमेंट का जरूरत नहीं पड़ा था। मैंने भी आ, कहीं पे पढ़ा था कि पिछले कुछ सालों में खाने को या फिर आ, खेती करने का जो प्रोसेस है, एग्रीकल्चर प्रोसेस में प्लांट्स को या फिर जो बीज है उसको जेनेटिकली मॉडिफाई किया गया, उसका हार्वेस्टिंग प्रोसेस में चेंज हुआ, कुकिंग में चेंज हुआ, तो फूड का वैल्यू है धीरे धीरे कम हो रहा है। तो क्या आज के दौर में ये बात कहना सही होगा कि ऑलमोस्ट सारे लोगों को डाइटरी सप्लीमेंट लेना चाहिए?
मेरा मानना यह है, देखिए नेचर से अच्छी कोई चीज नहीं होती। वो नेचुरल चीज यदि आप खा सकते हैं, पर नेचुरल चीज खा के आपकी लाइफ आपको फिजिकल एक्टिविटी अलाउ नहीं कर रही है, यदि अलाउ नहीं कर रही है तो नेचर से आप खा तो रहे हैं। न्यूट्रिशन जो डेंसिटी है आज, न्यूट्रिशन डेंसिटी का मतलब परसेंटेज ऑफ न्यूट्रिशन जो है किसी भी खाने में वर्सेस कैलोरी, कैलोरी की मैं बात कर रहा हूं, जो आज सब लोग कैलोरी काउंट की बात कर रहे हैं कि 2000 चाहिए, 1500 चाहिए, 2500 चाहिए। कैलोरी वर्सेस न्यूट्रिशन जो है उसको आप अपनी लाइफस्टाइल के अकॉर्डिंग मैनेज करना आज के टाइम में, आज की दुनिया में बहुत मुश्किल का काम है। अब सपोज करो कि भाई मुझे विटामिन डी की डेफिशिएंसी है, अब विटामिन डी को पूरा करने के लिए मैं पूरे दिन दो लीटर दूध पी जाऊं तो मेरी कैलोरी कितनी चली जाएंगी? मेरी कैलोरी तो लगभग तीन से चार हजार हो जाएंगी, तो मैं महीने में चार केजी पांच केजी वेट गेन कर लूंगा। तो यहाँ पे आपके पास ऑल्टरनेट और सबसे अच्छा ऑप्शन क्या है कि आप कोई भी ऐसा सप्लीमेंट यूज करें जनरल डाइट के साथ जो पर्टिकुलर चीज को इन्हांस कर दे, राइट। सो आज के टाइम में सप्लीमेंट से मुझे, मेरा जो मानना है कि सभी को, पर पर्टिकुलर जैसे कोई खेत में रह रहा है, नेचुरल चीजें खा रहा है, उसका कोई पर्टिकुलर कोई काम ऐसा नहीं है कि आ, उसको कोई पर्टिकुलर चीज पे फोकस करना है, तो उसके लिए जनरल जैसे करक्यूमिन है या बेरी फ्यूल है, फ्रूट्स जो सीजनल नहीं खा पा रहा है उसके वहां नहीं है, तो ये वाले प्रोडक्ट, कॉफी है, ये वाले तो चले गए, बट बट दूसरे वाले उनको ऐसे ऐसे आदमी को जरूरत नहीं। बट हमारे जैसे इंसान जो हैं, कोई गुवाहाटी में, दिल्ली में, उनके लिए तो बड़ी प्रॉब्लम है। उनका तो ना तो आ, उनके हाथ में घड़ी है पर उनके हाथ में टाइम मैनेजमेंट नहीं है। अब घड़ी सबके पास है, मोबाइल में सबके पास टाइम है, पहले लोगों के पास ना घड़ी थी ना टाइम देखने का वो था, कोई जरिया था, उस टाइम पे टाइम मैनेजमेंट अच्छी थी। अब सबके पास वॉच मैनेजमेंट, स्मार्ट वॉच है, पर स्मार्ट टाइम मैनेजमेंट नहीं है। तो ऐसे केस में आपको अपनी डाइट का ख्याल, अपना सारी चीजों का ख्याल रखना पड़ता है, और डाइट का ख्याल रखते टाइम आपको कस्टमाइज चीजों को पूरा करने के लिए आपको सप्लीमेंट पे आना पड़ेगा। अभी तक नहीं आए तो आने वाले टाइम में आपको आना पड़ेगा। जैसे जैसे अर्बनाइजेशन बढ़ेगा, जैसे जैसे मॉडर्नाइजेशन बढ़ेगा, हमारे जीने के तरीके बदलेंगे, नेचर से जितना दूर होते जाएंगे, हमें कहीं ना कहीं आ, उन सारी हमारी बॉडी की जो फंक्शन है, जो क्रियाएं हैं, उनको मेंटेन करने के लिए इन चीजों का सहारा लेना पड़ेगा। Nature has the power to heal, nature के पास सॉल्यूशन है, टेक्नोलॉजी के पास सर्विलेंस, मैं हमेशा बोलता हूं, सप्लीमेंट के पास सर्विलेंस भी है और सप्लीमेंट के पास सॉल्यूशन भी है। सो सर्विलेंस एंड आपका सॉल्यूशन सप्लीमेंट देने का काम कर रहा है, यानी कि आर्टिफिशियल लाइफ और नेचर से कनेक्ट करने का काम भी सप्लीमेंट कर सकता है, एक ब्रिज का काम कर रहा है ये।
ये बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन दिया क्योंकि आ, मुझे लगता है जितने भी लोग आजकल जो भी खाना हम खाते हैं, चाहे एक्सट्रीम बाहर वाले गांव को छोड़ के जहाँ पे बाहर से कुछ नहीं आता, मुझे लगता है सारे चीजों में मिलावट होती है, पोल्यूशन होते हैं, बहुत सारा एनवायरमेंटल फैक्टर होता है, तो सही नेचुरल फूड सोर्स हमारे पास नहीं है। और दूसरा बात आपने टाइम का कहा, अभी भी मुझे लगता है बहुत सारे लोग लंच डिनर कुछ नहीं किया होगा, आप हल्का फुल्का कुछ ना बाइट्स ले लेंगे। तो ऑन एन एवरेज हम अपना हालत देख के सप्लीमेंट, जैसे आपने कहा ब्रिज, तो हम सबको कर लेना चाहिए। Thank you so much. एक बुक आई थी डॉक्टर साहब, डॉक्टर एड स्टैन का शायद, उन्होंने सप्लीमेंट के ऊपर में बहुत कुछ लिखा है, अमेरिका का बहुत मशहूर डॉक्टर है।
जी।
तो उस बुक से रिलेटेड एक चीज मैंने पढ़ी थी, उन्होंने कहा था कि ज्यादातर बीमारी का पहला कारण न्यूट्रिशन डेफिशिएंसी है। तो अभी आ, क्योंकि बहुत सारे सवाल अब लोग यहाँ पे मैं देख रहा हूँ, लोगों ने पूछा भी है बहुत सारे डिजीज में सप्लीमेंट, तो ये बात अगर ऐसे पूछा जाए कि किसी भी इंसान अगर कोई भी बीमारी हो, अगर वो कंसल्ट करके कोई सप्लीमेंट या फिर डाइटरी या फिर न्यूट्रास्यूटिकल ले, तो क्या उनका बीमारी को ठीक होने का चांस ज्यादा हो जाता है?
देखिए, आप जो बात कर रहे हैं वो सिनर्जेटिकली इफेक्ट की हम बात कर रहे हैं।
जी।
और मैं सिनर्जेटिक का मतलब क्या है यहाँ पे, आज से 10 से 20, 20 साल पहले थोड़ा सा आप जाके देखेंगे, जब भी बीमार होते थे ओनली आपको कुछ मेडिसिन प्रिस्क्राइब होती थी, हो सकता पेन किलर दे दिया या शायद साथ में एंटीबायोटिक आपको दे दिया। पर आज आप यदि एलोपैथ में भी, यदि आप डॉक्टर की प्रैक्टिस में भी देखेंगे तो न्यूट्रा ने अपनी जगह बना ली। हालांकि उस डॉक्टर ने न्यूट्रा को नहीं पढ़ा है, वो अभी भी मानने को या आपने उसमें प्रिस्क्रिप्शन में लेने में कहीं ना कहीं अभी भी आ, ये चैलेंज है। पर आज मैं आपको बताने वाला हूं डॉक्टर ने क्या क्या एड ऑन किया है। प्रोबायोटिक आपको एंटीबायोटिक के साथ आईसीएमआर की गाइडलाइंस हैं कि आपको देना ही पड़ेगा। यदि आप एंटीबायोटिक दे रहे हो then you have to give the probiotic, probiotic देना ही पड़ेगा। आज आप देखेंगे सबसे पहले आप में क्या चेक करवा रहा है doctor, vitamin D, vitamin B twelve, iron, ये आपके कॉमन टेस्ट हैं जो आपको करवाने पड़ते हैं। और साथ में आपका लिपिड्स प्रोफाइल, लीवर की फंक्शनिंग, यानी कि मेटाबॉलिक डिसऑर्डर तो नहीं है, कब खा रहे हैं पर आपका पचा नहीं पा रहा है तो तब भी डेफिशिएंसी हो जाएगी, डेफिशिएंसी होगी तो डिसऑर्डर होगा, डिसऑर्डर को यदि ट्रीट नहीं किया गया सो अल्टीमेटली डेथ की तरफ सबको जाना है, बट डेफिशिएंसी और डिसऑर्डर की वजह से जाए तो ये मुझे लगता है आज जो आधुनिक जीवन या आधुनिक एक यंग कंट्री होने के नाते हम बात कर रहे हैं तो ये हमारे लिए एज ए ह्यूमन बीइंग ये सही नहीं है। सो मोर ओवर ये है कि आपको अब फार्मा के साथ यदि न्यूट्रिशन की सप्लाई को सही नहीं किया और आप में पूरा करंट नहीं पहुंचेगा तो बॉडी कैसे फंक्शन करेगी। सो सेम लाइक that हमें कोई भी लाइफस्टाइल डिसऑर्डर होता है वो आज अकेला इन्फेक्शन नहीं है जो बैक्टीरिया वायरस से हो रहा है, और वो आज मेटाबॉलिक या डेफिशिएंसी की वजह से, मेटाबॉलिक का मतलब जो आपकी खाने के बाद जो अंदर की प्रक्रियाएं हैं, स्ट्रेस के कारण या ओवर आप अपना रेस्ट नहीं कर पाते हैं या डाइजेशन में प्रॉब्लम है, उसके कारण आप में बहुत सारे ऐसे बदलाव हैं आपके जीवन में जिसके कारण आपको कहीं ना कहीं डाइटरी सप्लीमेंट की ज्यादा रिक्वायरमेंट है एज कंपेयर टू एलोपैथ। और आप जो मार्केट में देख रहे हैं, पहले डाइटरी सप्लीमेंट को जब भी जो जिम में जाते थे 20 साल पहले कहते थे जिसने बॉडी बनाई है कि इसने डिब्बा खा के बनाई है, इसने पाउडर खा के बनाई है, कैप्सूल खा के बनाई है। सो एग्जैक्टली आज इतना तो आप जानते हैं कि डिब्बे का नाम, पाउडर का नाम प्रोटीन लोग लेना स्टार्ट कर गए हैं। इवन लोगों को यहाँ तक भी, कुछ परसेंटेज ऑफ लोगों को यहाँ तक नॉलेज होगी कि वे प्रोटीन आइसोलेट क्या है, कॉन्सेंट्रेट क्या है, आइसोप्योर का नाम वो जानने लगे हैं, वीगन प्रोटीन की तरफ लोग जाने। तो आज लोगों की नॉलेज में जो है, इंफॉर्मेशन में जो इजाफा हुआ है वो बहुत ज्यादा हुआ है। और उनको पता है कि मुझे पेन किलर से विटामिन डी की डेफिशिएंसी पूरी होनी, आप आपके ज्वाइंट में प्रॉब्लम है, आपकी हड्डियां कमजोर होगी, कैल्शियम और विटामिन डी और विटामिन के टू ये आपका रोल प्ले करने वाले हैं हड्डियों को मजबूत करने के लिए, यानी कि हड्डियों में से मिनरल्स ना निकले, वापस से उसको सीमेंट कर दो, वापस से उसमें ऐसे स्ट्रोंग कर दो उसको दोबारा से वो रिकवरी करके। आप पेन किलर खाने से होगा क्या? पेन तो नहीं होगा, बट डेफिशिएंसी पूरी होने वाली नहीं है पेन किलर से। आपको अल्टीमेटली डाइटरी फाइबर पे आना पड़ेगा, सॉरी डाइटरी सप्लीमेंट पे आना पड़ेगा। सो डाइटरी सप्लीमेंट का सब्स्टिट्यूट कुछ भी नहीं है एलोपैथ के पास, और एलोपैथ के पास लाइफस्टाइल डिसऑर्डर का भी कोई सॉल्यूशन नहीं है। डायबिटीज का मुझे बता दीजिए आज तक कोई मेडिसिन बनी है? मेडिसिन नहीं है, वो उस टाइम सिम्टम्स को रोकने वाली चीजें हैं। हार्ट अटैक की इतने इतने केसेस बढ़ रहे हैं, मुझे बता दीजिए कोलेस्ट्रॉल घटाने वाला या बैलेंस करने वाला कौन सी मेडिसिन है? नहीं, जब तक आप खा रहे हो तब तक वो आपके मेटाबोलाइट्स को कंट्रोल कर रहा है। जैसे आपने उसको दो महीने खाना बंद किया वैसी प्रॉब्लम खड़ी हो जाती है। यानी कि कंट्रोल किया जा सकता, सॉल्यूशन नहीं है फार्मा के पास, एलोपैथ के पास, पर डाइटरी सप्लीमेंट के पास जैसे नेचर है, क्योंकि वो भी नेचर से ड्रिवन है। कैल्शियम आपका या तो दूध से निकाला गया है या दालों से निकाला गया है, किसी चीज से निकाला गया है, नेचुरल चीजों से निकाल के आपको एक सप्लीमेंट के रूप में दिया गया है जिससे कि आप अपनी रिकवरी कर पाए। सो आ, इनका कोई सब्स्टिट्यूट नहीं, इसको अपनाना पड़ेगा, आज नहीं तो कल। जिस तरीके से हम अपनी लाइफ को जी रहे हैं, हमें बेहतर तरीके से मैनेज करने के लिए एक तरीके से, जैसे आज मोबाइल नेसेसरी है, आपका मन मोबाइल के बिना नहीं लगता, ऐसे ही डाइटरी सप्लीमेंट भी नेसेसरी बनता जा रहा है। और लगभग 40% लोगों के लिए तो आज इसको लेना बहुत बड़ा, मुझे लगता है कि आज की लाइफस्टाइल के अकॉर्डिंग एक उनके लिए बहुत बेहतरीन मौका है कि वो अपने आप को आने वाले जो बीमारियां उनसे बचने के लिए आज वो इसको अपने डॉक्टर से या अपने एक्सपर्ट से या किसी यदि आप खुद जानते हैं या आप यूट्यूब के माध्यम से, गूगल के माध्यम से अपनी कमियों को देख के उसके अकॉर्डिंग सप्लीमेंट को चूज कर सकते हैं।
जी, ये आपने बिल्कुल सही कहा डॉक्टर साहब, क्योंकि आजकल हम लोग देखते हैं, कोविड के दौरान भी देखा था, डॉक्टर ने अक्सर लोगों को विटामिन सी, जिंक, इन सारे सप्लीमेंट्स लिखे हैं और अभी भी बहुत सारे डॉक्टर बहुत बार मल्टीविटामिन, मल्टी मिनरल का कैप्सूल टैबलेट्स भी लिखते हैं। एक और अहम सवाल, क्योंकि मुझे भी अभी धीरे धीरे लग रहा है कि सप्लीमेंट्स बहुत जरूरी है, हमें फ्रीक्वेंटली लेना चाहिए और क्योंकि नेचर के साथ हमारा रिश्ता धीरे धीरे गैप बन रहा है, तो ऐसे में मार्केट में लोगों के पास बहुत सारे ऑप्शंस होते हैं और मुझे लगता है हम सब Ok Lifecare के लोगों को भी मन में यह सवाल आएगा, बेशक हमारे सप्लीमेंट बहुत अच्छे हैं, बहुत अफोर्डेबल प्राइस में है, तो सर ऐसा बेसिक कौन सी डिफरेंस हो सकते हैं कि दूसरे के सप्लीमेंट्स, डाइटरी सप्लीमेंट्स या फिर न्यूट्रास्यूटिकल्स में और हमारे वाले सप्लीमेंट्स में बेसिक जो डिफरेंस है?
देखिए, मैं यहाँ पे इशफाकुर जी यही बताना चाहूंगा, डाइटरी सप्लीमेंट आपको मार्केट में अलग अलग ब्रांड के रूप में देखने को मिलेंगे। यदि आज हम बात करें तो लगभग पचास हजार dietary supplement product, commercialise product है पूरे वर्ल्ड वाइड में। यदि आप पचास हजार प्रोडक्ट हैं डिफरेंट डिफरेंट टाइप के, डिफरेंट डिफरेंट ब्रांड से।
फिफ्टी थाउजेंड।
देखिए, अकेला ये कहना कि मेरा अच्छा है, इसका अच्छा नहीं है, उसका अच्छा है, ये सारी बातें ना सबको लोग करते हैं और मार्केट में सब एक कॉमन सी बात है। बट यहाँ पे डिफरेंस कहाँ पे क्रिएट होता है, एक देखने को तो एक जनरल आदमी के लिए टैबलेट है कोई भी, पर वो टैबलेट कहाँ पे जाके डिजोल्व होगी बॉडी के, आपके डाइजेस्टिव ट्रैक में, आपके फूड की पाइप से कहाँ पे जाके वो डिजोल्व होगी, और वो जो आपने उस टैबलेट में जो इंग्रेडिएंट डाला है वो कहाँ पे अब्जॉर्ब होता है। भाई आप सपोज करो कि आपकी कोई चीज स्टमक में जाके ही का, काम करनी थी, बट वो टैबलेट आपकी स्टमक से पार होगी तब भी डिसोल्व नहीं हुई, तो वो जो आप खा रहे हैं वो सप्लीमेंट नहीं खा रहे हैं, वो बस खाली टैबलेट खा लिया, वो काम करने वाला नहीं है। तो साइंस और टेक्नोलॉजी जो चीज है वही क्वालिटी को बेहतर बनाती है। क्वालिटी बेहतर बनाने का मतलब हाइजीनिटी नहीं होती है अकेली। हम ओनली ये मान लेते हैं कि हाइजीन प्रैक्टिस ही क्वालिटी को डिफाइन करती है। कौन सा इंग्रेडिएंट लिया है, वो कौन सा साल्ट है जो बॉडी को सबसे ज्यादा बॉडी उसको एब्जॉर्ब कर पाएगी, कौन सा इवन टैबलेट में बाइंडर एजेंट डाला है वो कितनी देर में रिलीज होगा अंदर जाके, और कितनी देर में एक बॉडी कितनी कहां तक वो टैबलेट ट्रेवल करती है, ये सारी चीजें किस कॉन्सेंट्रेशन में उसके डाला गया है, ये सारी बातें आपको अपने सप्लीमेंट को तैयार करते टाइम अकेला इंग्रेडिएंट पे नहीं, आप अकेला इंग्रेडिएंट पे बात करेंगे तो आ, आ, ये इंग्रेडिएंट के आने वाले टाइम में आपके साथ मार्केट में बहुत सारे लोग कंपेयर करने वाले हैं, पर यहाँ अकेले इंग्रेडिएंट की बात हम नहीं कर रहे हैं। डिलीवरी सिस्टम क्या डाल रहे हो आप, कहाँ पे रिलीज करवाना है, कहाँ पे उसका एफिकेसी ज्यादा है, किस फॉर्म में डाल रहे हो उसको, कौन सा बाइंडर एजेंट है, कोटिंग कोटेड टैबलेट है, अनकोटेड है, एफ्रीवेटिव है, कैसी टाइप की टैबलेट आप उसमें दे रहे हैं, कैप्सूल में दे रहे हैं तो उसका कितने आ, वो जो ऊपर का सेल है, जो कैप्सूल का ऊपर का सेल है, कितनी देर में वो डिजोल्व होने वाला है, कितना उसका एमएम, कितना उसकी मोटाई और लंबाई आपने ली है, किस मटेरियल से बना है, ये सारी चीजें डिलीवरी के टाइम एफिकेसी बढ़ाने वाली चीजें होती हैं। सो, दूसरी चीजें यहाँ पे इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती हैं कि आपको मैं बताने वाला हूं, आप सपोज करो विटामिन ए की मैं बात कर रहा हूं, विटामिन ए अकेला नेचर में कहीं नहीं पाया जाता, कोई ऐसा प्लांट है नहीं जहां अकेला विटामिन ए का फ्रूट देता हो आपको। विटामिन ए के साथ आपको कोफैक्टर भी मिलेंगे। कोफैक्टर होते हैं इनकी एफिकेसी बढ़ाने वाले, यानी कि जैसे आप अपलाइन है, विटामिन ए अपलाइन, नीचे आपकी डाउनलाइन को फैक्टर का काम कर रही है, आपको सपोर्ट कर रही हैं, आपके बिजनेस को सपोर्ट कर रही हैं, आपका मेंटर आपके आ, आ, आपको सपोर्ट कर रहा है। तो सेम लाइक that अकेला विटामिन कहीं पे भी नेचर में नहीं मिलने वाला, उसके साथ बहुत सारी चीजें मिलती है नेचर में जो उसकी एफिकेसी को, जो अंदर जाके आपकी बॉडी के लिए वैल्यू रखती है, वो साइड वाली चीजें ज्यादा इंपॉर्टेंट रोल प्ले करेंगी। सो, जैसे ओमेगा आपका फ्लैक्सीड ऑयल है, फ्लैक्सीड ऑयल में हमने क्या किया, साथ में विटामिन ए एक्स्ट्रा किया, क्योंकि उसको सेम एनवायरनमेंट दे दिया जो जहां से निकल के आता है। कहां से निकल के आया? फैट सोल्यूबल से निकल के आया है। विटामिन ए फैट सोल्यूबल होता है, आपको मालूम है। विटामिन डी है, विटामिन ई है, वो कहां से, कहां पे सोल्यूबल होता है? वो फैट में सोल्यूबल होता है। तो वहां पे आ, आपका बी भी डाल सकता था कोई दिखाने के लिए कि हमने तो विटामिन बी बी भी डाल दिया, इसमें हमने विटामिन सी भी डाल दिया, बट वो फैट सोल्यूबल नहीं है। सो हम वो अपने प्रोडक्ट को डिजाइन करते टाइम ये देखते हैं कि ये जो इंग्रेडिएंट हम डिलीवर कर रहे हैं, इसका मीडियम जो है वो उसको सपोर्ट करे, उसके फंक्शन को, उसकी जो उसका प्रॉपर तरीके से बॉडी यूटिलाइज कर पाए। सो यहाँ पे डिफरेंस यही आएगा, फॉर्मुलेशन अकेला नहीं है, किसके साथ डिलीवर कर रहे हो, उसकी सेल जो है वो कौन सी ली गई है, कितनी देर में डिजोल्व होगी, कहाँ पे जाके यूटिलाइज होना है। This is all about the science and technology and इसी को एफिकेसी बोलते हैं और इसी को आप क्वालिटी बोल सकते हो। अब सिंथेटिक विटामिन वो आपको बहुत सारे मार्केट में मिल जाएंगे। सिंथेटिक विटामिन कभी भी आपका, बट कुछ विटामिन जो हैं वो नेचर से नहीं निकल पाते हैं तो, और निकल पाते भी तो इतने महंगे हो जाएंगे कि जनरल लोग यूटिलाइज नहीं कर पाएंगे। कुछ में तो आपको सिंथेटिक डालना पड़ेगा, पर सिंथेटिक को अकेला आप दे देंगे तो बॉडी उसको अच्छे से यूटिलाइज ही नहीं कर पाती। आप खाने को तो वो विटामिन या सप्लीमेंट खा रहे हैं, बट बॉडी उसको नहीं यूटिलाइज कर पा रही है। सो हमारा ये रहता है जब आपके पास ऑप्शन नहीं है तो सराउंडिंग चीजों के साथ ऐसे दे हम उसके दोस्तों के साथ उसको भेजते हैं कि वो महफूज समझे। दोस्तों का मतलब उसका जो डिलीवरी सिस्टम है, फ्रेंडली डिलीवरी सिस्टम, जिससे कि बॉडी उसको मैक्सिमम यूटिलाइज करे। पर मार्केट में क्या है, सिंथेटिक विटामिन मिनरल्स हैं, और जिनकी वजह से, जिन एक्स्ट्रा लेने की वजह से टॉक्सिसिटी हो जाना, एब्जॉर्ब ना हो पाना, तो ब्लोटिंग, डाइजेशन में प्रॉब्लम करना, डाइजेस्टिव ट्रैक में दिक्कत करना, इवन सम टाइम आपको खबरें मिलती हैं सप्लीमेंट खाने से कैंसर हो जाता है, ये ऐसी मिथ चलती हैं। बट सप्लीमेंट की एक प्रॉपर कंसंट्रेशन और उसका कहाँ से वो लिया गया है, यानी कि सिंथेटिक की हाई कंसंट्रेशन मीडियम को डिसाइड नहीं किया, so you have the adverse effect जो आपके लिए लॉन्ग टर्म में नुकसान दे सकता है। पर यहाँ पे आपके लिए उन चीजों को ध्यान में रखते हुए हमने जो मीडियम तैयार किया, किसमें डाल के भेजना है, तो वो सारी चीजें यहाँ पे हमें मार्केट से अलग बनाती हैं। और सेफ्टी वाइज हम कहीं मार्केट से बहुत आगे हैं, साइंस वाइज हम बहुत आगे हैं। अकेला ये नहीं कुछ लोग आयुर्वेद का प्रचार करें, अच्छी बात है, पर आयुर्वेद को भी आपने किस फॉर्म में दिया है? सिरप फॉर्म में दे रहे हैं तो उसका क्या इफेक्ट होगा, टैबलेट फॉर्म में दे रहे हैं, क्यों दे रहे हैं, ये रीजन बता पाना, सिरप में ही क्यों दिया, टैबलेट में ही क्यों दिया। बहुत सारे हमारे कैप्सूल में आप देख पा रहे हैं, जितने भी आपके हर्बल चीजें जिसमें ज्यादा हो उसमें हम कैप्सूल में ही ज्यादा उसको देते हैं। जहां न्यूट्रा का काम आता है उसको हम सबसे ज्यादा टैबलेट में देते हैं, अकेला न्यूट्रा जहां पे डेंस होता है, क्योंकि जो टैबलेट है वो लॉन्ग ट्रेवल ट्रेवल कर पाती है और वो जब डिस्पर्स होती है तो प्रॉपर एरिया में उसका एब्जॉर्बेंस हो जाता है। बट कैप्सूल जल्दी आपका क्या हो जाता है, यहाँ स्टमक के एसिड में वो खुल जाएगा और वहां पे एंटीऑक्सीडेंट एंटीऑक्सीडेंट हैं या अदर्स जो कॉन्सेंट्रेट चीजें हैं वहां से ही एब्जॉर्ब होना स्टार्ट हो जाती है और आपको एफिकेसी देना, आपको रिजल्ट देना स्टार्ट कर देती है। तो यहाँ पे जो रिजल्ट आने का जल्दी फास्ट रिजल्ट एक्सट्रैक्ट की वजह से, डिलीवरी सिस्टम की वजह से, प्रॉपर कॉम्बिनेशन की वजह से हम यहाँ पे मार्केट में अलग हैं। और इसी की वजह से आज छह साल में आ, लोग Ok Lifecare के प्रोडक्ट से प्यार करते हैं, लोग इसको अपना रहे हैं, क्योंकि ये नई साइंस, नई टेक्नोलॉजी के साथ ये प्रोडक्ट दिए जा रहे हैं। Back to you Rahman ji.
Thank you sir. और ये बहुत ही जरूरी इंफॉर्मेशन आपने बताई, मैं सारे हमारे पार्टिसिपेंट्स को बताना चाहूंगा, कोई भी एक प्रोडक्ट को लाने के पहले का रिसर्च, उसको किस फॉर्म में लाया जाए, कैसे जाएगा, कहाँ पे डिसॉल्व होगा, कहाँ पे वो उसका एक्टिव इंग्रेडिएंट को रिलीज करेगा, फिर एब्जॉर्ब होगा, ये इतने सारे चीजों को कंसिडर करने के बाद जब एक प्रोडक्ट को बनाया जाता है, बेशक वो प्रोडक्ट लाजवाब होने वाला है। और हम लोग फॉर्चुनेट हैं, हम लोग इस तरह का प्रोडक्ट यहाँ पे बहुत ही अफोर्डेबल प्राइस में इस्तेमाल कर पाते हैं। तो मैं चाहूंगा हमारे जी
जैसे मैं इसमें कोट करना चाहूंगा, एक मिनट आपको इंटरप्ट करना चाहूंगा, सॉरी फॉर दैट. अभी आयरन फोलिक एसिड हम लेके आए, आयरन को आप ना फेरस फॉर्म में जो है वो सबसे ज्यादा आपका एब्जॉर्ब फॉर्म होता है, पर फेरस का भी कौन सा साल्ट हम ग्लाइसिनेट साल्ट में लेके आए हैं, जो नेचर के बिल्कुल जो आपको नेचर में मिलता है वैसा ही साल्ट हम लेके आए हैं। ग्लाइसिनेट के साथ बॉडी इसको जल्दी ऑब्जर्व कर पाती है, तो ये आयरन फोलिक एसिड सबके पास मिलेगा। तो मैं ये यहाँ पे यही डिफरेंस बताना चाहता हूं आप लोगों को कि चीजें आपको ऑलमोस्ट मार्केट में वैसे ही आपको मिल जाएंगी, किस फॉर्म में, किस डिलीवरी सिस्टम में, कितनी कॉन्सेंट्रेशन में, आ, आपके आईसीएमआर की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग, आरडीए वैल्यू के अकॉर्डिंग, डेफिशिएंसी कितनी इंडिया में, इन सारी चीजों को देखते हुए यहाँ पे फॉर्मुलेशन एडवांस आपको मिलेगा। और हम यही आप लोगों से, आप लोगों को सिक्योर करना चाहते हैं कि साइंस बेस होने का यही फायदा होता है कि आप साइंटिफिकली चीजों को समझते हैं और लोगों की जो प्रॉब्लम है उनको साइंटिफिकली सोल्व करने का काम करते हैं प्रोडक्ट के माध्यम से।
Thank you so much. और मैं अपने uh, सारे पार्टिसिपेंट्स को बताना चाहूंगा कि Dr Vikrant जी हैं जो अभी भी कॉन्टिन्यूसली रिसर्च में काम करते हैं। हाल ही में उनके एक आर्टिकल जर्नल में पब्लिश हुआ था प्रोटीन के ऊपर में, और ये बहुत बड़ी बात है कि एक इंटरनेशनल जर्नल में आपका आर्टिकल पब्लिश होना। तो हमारे पास ऐसे रिसोर्स है जो दिन रात इसी रिसर्च में लगे रहते हैं कि बेस्ट फॉर्मुलेशन कैसे आपके पास आए, और यही कारण है कि हमारे पास वर्ल्ड क्लास प्रोडक्ट्स हैं। एक सवाल जो बहुत सारे लोग बोल भी रहे थे और मुझे भी लगता है कि जो हम इंडियंस जो खाना खाते हैं, जाहिर है हम में से ज्यादातर लोग बैलेंस्ड फूड नहीं खाते, यानी उसमें कितने कार्ब्स होने चाहिए, कितना पोर्शन प्रोटीन होना चाहिए, कितना वेजिटेबल होना चाहिए। तो अगर हम लोग इंडियन सिनेरियो को देखें, से 25 साल से लेकर 40 साल का एज ग्रुप जो सबसे ज्यादा पॉपुलेशन वाला है, तो इस रेंज के लोगों को इन जनरल किस तरह का सप्लीमेंट रेगुलर लेना चाहिए, multivitamin, mineral, protein in general?
आ, मेरा मानना है कि आप अच्छा फील कर रहे हैं, आप में कोई डेफिशिएंसी नहीं है, आ, तो यू आर ब्लेस्ड। आज के टाइम पे यू आर ब्लेस्ड मैं बोलूंगा, एक स्पेशल आशीर्वाद है, आपकी आदतों की वजह से हो, आपके एनवायरनमेंट की वजह से हो, कोई भी उसका रीजन हो सकता है। बट जैसे बेरी फ्यूल है, ये क्या है, एक तरीके से आपके डायरेक्ट नेचर आपसे मिलने आ रही है। नेचर क्या, कभी वो अकाई बेरी के रूप में मिल रही है, कभी वो स्ट्रॉबेरी के रूप में मिल रही है, कभी वो कीवी के रूप में मिल रही है, कभी वो आपके बनाना के रूप में मिल रही है। सो मेनी टाइप ऑफ जो एक्जोटिक बेरीज हैं और फ्रूट्स हैं वो उसका मिक्सअप है। तो नेचर को आप डायरेक्टली, क्योंकि स्ट्रॉबेरी आपके एरिया में नहीं है, आपके अकाई बेरी नहीं है, आपके फ्रूट्स अलग-अलग जगह की अलग-अलग खासियत रखते हैं, तो इतनी सारी चीजें मिलके आपको नेचर से मिलवाने की बात करें। नेचर यानी कि आपकी बॉडी टाइप और आपकी जो डीएनए है और आपका एनवायरनमेंट है, उसको एक तरीके से उनका कॉम्बिनेशन करवा रही है, उनकी यारी दोस्ती करवा रही है, उनके साथ फ्रेंडशिप करवा रही है, यानी कि इम्यूनिटी और आपकी सेल का फंक्शन। सेल का फंक्शन का मतलब जो सबसे छोटी इकाई है उसको वो बूस्टअप दे रही है। और जिसकी सेल जिंदा ज्यादा है, जिसकी सेल फंक्शन ज्यादा है, जिसके, जिसके ज्यादा है, अब अंदर का इंजन जितना एक्टिव होगा उतना ही आपकी बॉडी की लीवर की हो, कि लीवर भी किससे बना है, सेल से बना है, हार्ट किससे बना है, सेल से बना है, ब्रेन किससे बना है, सेल से बना, स्किन किससे बनी, सेल से बनी है। सबसे छोटी इकाई, यदि ईंटें मजबूत हैं घर बनाने वाली तो दीवारें तो मजबूत होना लाजमी ही है। तो आप यदि अपनी बॉडी को ओवरऑल मजबूत करना चाहते हैं तो बेरी फ्यूल आपके लिए एक बहुत शानदार ऑप्शन है आज के टाइम में। अपार्ट फ्रॉम that, कि आप स्ट्रेस में हैं, केएसएम को आप अच्छे से यूटिलाइज कर सकते हैं। आप में आर्थराइटिस या ऐसा कुछ लगता है या नहीं भी लगता है, आपको लगता है इम्यूनिटी की प्रॉब्लम लग रही है, तो आप अपना आ, आ, क्या बोलते हैं करक्यूमिन जो है वो भी एक नेचर के साथ आपको कनेक्ट करवा रहा है। आ, इससे अलग मैं जाऊं, स्पेशलाइजेशन जो आज फोर्टी के आसपास आरजी फ्यूल आपको साल में, मुझे मेरी रिकमेंडेशन आपको जरूर लेना चाहिए। RG fuel, KSM, berry fuel, even OK fitness आपके लिए एक तरीके से इम्यूनिटी बूस्टर और आपके वेट मैनेजमेंट और फैट के मेटाबॉलिज्म के लिए बहुत अच्छा काम करता है। सो, कुछ ऐसे प्रोडक्ट है जो जर्नल हमें हमारी अपने लाइफस्टाइल में उनको बिना रिकमेंडेशन के यूटिलाइज करना चाहिए, क्योंकि इनको इनका कोई आरडीए वैल्यू नहीं है, पर इनकी रियल वैल्यू है हमारी जिंदगी में, हमारी बॉडी में। आपको बेरी फ्यूल की कोई आरडीए वैल्यू नहीं मिलेगी, आपको क्यूरक्यूमिन की कोई आरडीए वैल्यू नहीं मिलेगी, केएसएम की कोई आरडीए वैल्यू नहीं है, पर इनकी जो वैल्यू है हमारी बॉडी के लिए, पूरी बॉडी के लिए वैल्यू है। तो पूरी बॉडी की वैल्यू भी आप पहचाने, और आरडीए वैल्यू अकेला डिसाइडिंग फैक्टर नहीं होने वाला, ये चेंज होता रहता है। सो आ, जैसे आप एलोवेरा पी सकते हैं, सीबकथोन पी सकते हैं, ये ऐसे प्रोडक्ट हैं जो जनरली आप wellbeing as a wellbeing इनको यूटिलाइज कर सकते हैं। आप कॉफ़ी के शौकीन हैं, जैसे आप चाहे कॉफ़ी, तो वो भी फंक्शनल कॉफ़ी के रूप में आपके पास एक अश्वगंधा कॉफ़ी के रूप में एक बहुत अच्छा ऑप्शन है जिसको आप यूटिलाइज कर सकते हैं। आ, एक मैं आपसे रिकमेंड यही करना चाहूंगा, जो कैल्शियम जिनके पानी में ज्यादा है, और कैल्शियम सबसे ज्यादा कहाँ पे होता है, जितने भी हिल स्टेशन है, जितने भी हिली एरिया है, चाहे नॉर्थ ईस्ट की मैं बात करूं, हिमाचल की बात करूं, मैं उत्तराखंड की बात करूं, यहाँ पे ना वाटर में कैल्शियम ज्यादा, और यहाँ ना लोग नेचर के साथ तो जी रहे हैं, पर उनका खान पान का जो बनाने का तरीका वो चेंज हो गया है, और उनका डाइजेस्टिव हेल्थ कहीं ना कहीं दिक्कत में है। उसकी वजह से विटामिन के की डेफिशिएंसी हो जाती है, और के की डेफिशिएंसी डायरेक्टली आपकी कैल्शियम का डिपोजिशन हड्डियों की बजाय, दांतों की बजाय आप सीधा कहां पे लेके जा रहे हैं, हार्ट की कैपिलरीज में वास्कुलर कैल्सिफिकेशन हो जाता है, यानी कि खून की नलियों में कैल्शियम जमना स्टार्ट हो जाएगा और खून की नलियां हार्ड हो जाएंगी। हार्ड हो जाएंगी तो वो एक तरीके से हार्ट बीट को कंट्रोल नहीं कर पाएंगे और आपको बीपी होने के चांसेस या कोई भी कार्डियोवैस्कुलर आपकी दिक्कतें, यानी कि हार्ट अटैक से लेके हार्ट फेलियर तक की प्रॉब्लम आप में आ सकती हैं। तो आप आज के टाइम में यदि आप हिल एरिया में रहते हैं तो आपको के टू ज़्यादा यूटिलाइज करना चाहिए, जो अभी डी थ्री और के टू के रूप में आपके पास अवेलेबल है। ये बहुत वरदान प्रोडक्ट हो सकता है आज के लाइफस्टाइल में, स्पेशली द पीपल जो नॉन वेज डाइट पे ज्यादा रहते हैं और जो हिल स्टेशन पे और जो फ्राई ज्यादा खाते हैं, डाइटरी फाइबर इंटेक कम करें तो इट मीन्स कैल्सिफिकेशन होने के चांसेस ज्यादा आप में होते हैं।
बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन था कि जिन लोगों के वहां पे पहाड़ जैसे
आप देखेंगे हिल्स पे आपको सबसे ज्यादा पथरी के आपको सबसे ज्यादा केसेस मिलेंगे।
ट्रू,
वो पथरी कहाँ बन रही, क्यों बन रही है? क्योंकि हड्डियों में कैल्शियम नहीं जा रहा, वो या तो किडनी में जमा हो रहा है या आपकी खून की नलियों में जमा हो रहा है। सो ये एक रीजन है के टू की कमी, आपको बार बार में पथरी बन रही है, एक स्टोन बन रहा है किडनी में, इट मीन्स के टू की डेफिशिएंसी आप में, जाहिर सी बात है वो आप में हो, बन रही है, इसकी वजह से आपका डिपोजिशन गलत जगह, जगह पे हो पा रहा है।
बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन था डॉक्टर साहब। एक और बहुत इंपॉर्टेंट सवाल तक हम लोग पहुंचते हैं, बहुत सारे लोगों ने पूछा भी है कि मोर और लेस अभी धीरे धीरे हम सबको एहसास होने लगा है कि सप्लीमेंट जरूरी है और कुछ स्पेसिफिक है जो हमें लेना पड़ेगा, जैसे के टू की जिक्र किया आपने, और कुछ ऐसे डाइटरी सप्लीमेंट हैं जो हम लगातार ले सकते हैं, आपने नाम लिया बेरीफ्यूल, के S M, etcetera etcetera. तो क्या इसका इस्तेमाल करने का कोई सेफ्टी मेजर्स है, कोई तरीका है, कोई इसका खास पॉइंट्स होंगे ध्यान देना, लाइक that?
Right right. देखिए, न्यूट्रास्यूटिकल और डाइटरी सप्लीमेंट, डाइटरी सप्लीमेंट का मतलब डाइट के बाद सप्लाई किसकी बढ़ानी है? डाइट की। डाइट और बेस्ट टाइम क्या होता है, आधा घंटा आपने खाना खाया, ऊपर से आपने कोई सप्लीमेंट ले लिया। अब जो न्यूट्रास्यूटिकल है उसको आप खाने से पहले भी ले सकते हैं, खाने के दो घंटे। आप करक्यूमिन से आप ऐसा कुछ नहीं है कि खाने के बाद ही लेंगे, आपकी मर्जी है। केएसएम को खाने के बाद ही लेंगे, इस आपकी मर्जी है, क्योंकि उसका जो फिजियोलॉजिकल इफेक्ट है अश्वगंधा का, वो आपकी बॉडी में वो मॉलिक्यूल जाएगा तो वो ट्रिगर करेगा, तो उसका मोर ओवर आपके सप्लीमेंट से रिलेशन नहीं है, फिजियोलॉजिकल प्रोसेस से रिलेशन है। तो यहाँ पे डाइटरी सप्लीमेंट को आफ्टर और न्यूट्रास्यूटिकल को आपकी मर्जी है, जब आपका मन करे। केएसएम, गैनोडर्मा, आपका करक्यूमिन, जो सिंगल हर्ब्स हैं, इनको किसी टाइम भी यूटिलाइज किया जा सकता है। बट जैसे आरजी फ्यूल है, यदि आप कार्डियक चीजों के लिए ले रहे हैं, आपको वासो वासोडाइलेशन का इफेक्ट चाहिए, तो सबसे अच्छा बेस्ट टाइम है खाली पेट लेने का। आप खाली पेट सुबह उठते ही आप लेंगे तो बेस्ट टाइम है। चार बजे पांच बजे भी वॉक से पहले आप ले सकते हो, वो भी एक तरीके से पांच छह घंटे का खाने का गैप है, उस टाइम आप लेंगे तो अच्छा है। अब किसी को मसल बढ़ानी है, अपना ग्रोथ फैक्टर बढ़ाना है और अपने फिजिकल परफॉर्मेंस बढ़ाना है, तो वो क्या करेगा, वो आप एक्सरसाइज से दस दस पंद्रह मिनट पहले एज ए प्री वर्कआउट के रूप में उसको लिया जा सकता है। अब बेरी फ्यूल है, बेरी फ्यूल को आप आ, चाहे आप खाना खाते टाइम साथ में सिप कर लें, इसमें दिक्कत क्या है, क्योंकि वो एक तरीके से जैसे बेरी फ्यूल को आप लोग ये ओनली जूस देखते हैं, बेरी फ्यूल आपके फाइबर को भी पूरा करता है। फाइबर किसके लिए अच्छे होते हैं? पेट के लिए अच्छे होते हैं, और फाइबर को पूरा कर रहा है। उस, उसमें आपके डाइटरी फाइबर आप देखेंगे लगभग आपका तीन से चार परसेंट फाइबर है। तीस एम एल में आपको दो से तीन ग्राम डाइटरी फाइबर मिल गया और सोल्यूबल इनसोल्यूबल का बैलेंस है उसमें। अब आपको अकेला सोल्यूबल फाइबर नहीं चाहिए, दो टाइप के फाइबर होते हैं, एक सोल्यूबल जो जल्दी डिजोल्व हो जाते हैं, एक होता है इनसोल्यूबल जो आपको स्टाइटी देता है। स्टाइटी का मतलब आप फुलनेस की फीलिंग आएगी, ज्यादा नहीं खा पाएंगे। अब जो सोल्यूबल वाला पोर्शन है उसमें जो, आ, जो फाइटो, आ, आ, जो फाइटोकेमिकल्स होते हैं जो बॉटनिकल एक्सट्रैक्ट की वजह से आए हुए हैं, जैसे एंथोसाइनिन होता है बेरीज में, ये आपके गट बैक्टीरिया को बहुत पसंद होते हैं। जैसे हमें मिठाई पसंद है, स्वीट पसंद है, ऐसे ही जो बेरीज से जो कलरफुल एंटीऑक्सीडेंट जो आ रहे हैं वो आपके गट के बैक्टीरिया को बहुत पसंद है, वो उनके लिए डिलीशियस फूड है। तो आपके गट के बैक्टीरिया उसको खा के अपनी पॉपुलेशन बढ़ा देते हैं और आपका पेट एक तरीके से गट के बैक्टीरिया फलरिश होंगे और आपकी पूरी बॉडी को एक तरीके से नरिशमेंट, इम्यूनिटी और एक अच्छा आपको फील करवाएंगे, गुड फीलिंग आपको आएगी। So not only fibre, fibre भी वो वाले होते हैं बेरीज में जो आपके माइक्रोबायोम यानी कि गट बैक्टीरिया प्रोबायोटिक को अच्छे लगते हैं, उनका डिलीशियस फूड होता है। राइट सो uh, बात ये आती है कि लोग रिजल्ट की भी बात करते हैं इसमें। देखिए सबसे बड़ी uh, जो दो तीन चीजें मैंने मेरे को लगता है डाइटरी सप्लीमेंट में लोग क्या प्रॉब्लम करते हैं, एक तो इसको रेगुलर नहीं खाते, एक जो रिकमेंडेड डोज है या तो उसके बियॉन्ड चले जाएंगे जल्दी ठीक करने के वजह, ऐसे नहीं होने वाला है। आप एक्स्ट्रा डोज भी नहीं लेंगे और आप जो रिकमेंड किए हैं उससे नीचे भी नहीं लेंगे। अब उसको रेगुलर यूज करना पड़ेगा, रेगुलर यूज नहीं करेंगे। समटाइम लोग क्या कहते हैं, एक हफ्ता खा के मैंने देख लिया मुझे कोई इफेक्ट नहीं आया। मैं कहता हूं आपका डेफिशिएंसी जो लेवल है या आपका जो कॉम्बिनेशन ऑफ जो डेफिशिएंसी और डिसऑर्डर है वो हो सकता है एक हफ्ते में उस पर इफेक्ट नहीं कर पा रहा है, उसको हील करने में ज्यादा टाइम लगे। सो नब्बे दिन से एक सौ बीस दिन का कोर्स जरूर पूरा करें, जिससे कि आपकी बॉडी में, क्योंकि नब्बे से एक सौ बीस दिन हर सेल की एक लाइफ होती है अपनी एवरेज, तो नई सेल बनेगी, उसका नरिशमेंट पूरा होने के लिए नब्बे दिन एक सौ बीस दिन आपको लगने वाले हैं। अब नई सेल को आप ये फूड दे रहे हैं अच्छे वाला, तो वो स्ट्रोंग बनेगी, स्ट्रोंग बनेगी तो आपकी ओवरऑल फंक्शनलिटी बढ़ती चली जाएगी। इनको ऐसे एक नब्बे दिन नहीं बताया गया, ये आपकी बॉडी की जो सेल साइकिल है उसके अकॉर्डिंग इन चीजों को बताया जाता है। सो हमें नब्बे से एक सौ बीस दिन जरूर यूटिलाइज करना चाहिए, रेगुलर यूटिलाइज करना चाहिए। जैसे आपने तीन दिन खाया, यार मन नहीं है, दो दिन नहीं खाता, तो आपको इफेक्ट तो आएगा, पर वो जो आपका टारगेट इफेक्ट है वो कहीं ना कहीं आपसे छूट जाएगा। तो ये जरूर करें। जब डाइटरी सप्लाई बढ़ा रहे हैं, डाइटरी सप्लीमेंट जब ले रहे हैं, वहां पे आपको जो वाटर इंटेक है, फ्लूइड का जो इंटेक है, उसका स्पेशल ध्यान रखना चाहिए। जैसे आपने अभी सपोज करो मैंने आ, कोई डाइटरी सप्लीमेंट खाया, विटामिन मिनरल्स या कोई मैंने कोई टैबलेट खाई, तो आपने खाने के आधे घंटे के बाद या एक घंटे के बाद जरूर ग्लास ऑफ वाटर पीना चाहिए। यदि नहीं पी रहे हैं तो हो सकता है वो आपका अच्छे से डाइजेस्ट ना हो, वो अच्छे से डिजोल्व होके ब्लड में ना जाए। तो यहाँ पे आपका वो fluid intake, timing, concentration, duration, ये सारी चीजें रिजल्ट में कन्वर्ट होती हैं। तो इन चीजों का जरूर आपको ध्यान रखना चाहिए कि आप इसको लगातार यूज करें, नब्बे दिन यूटिलाइज करें और साथ में वाटर इंटेक जरूर आप अपना बढ़ा दें जब आप डाइटरी सप्लीमेंट लेते हैं।
बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन था, क्योंकि अक्सर आ, हम हम सही से लोगों को शायद नहीं बता पाते कि कब तक यूज करना है। तो ये बहुत अच्छा इन्फॉर्मेशन है कि हमें कम से कम 90 से 120 दिन यानी तीन से चार महीना तक हर सप्लीमेंट, डाइटरी सप्लीमेंट हम लोगों को रिकमेंड करें कि आप यूज करें और साथ पानी ज्यादा पिए और टाइमिंग के बारे में डॉक्टर साहब ने बताया तो उस हिसाब से हम लोगों को रिकमेंड करेंगे तो बेहतर रिजल्ट मिलेगा। हो सकता है इससे पहले भी उनको रिजल्ट देखा, बट जो ड्यूरेशन है हम सजेस्ट करेंगे तब तक यूज करें। सर अब आ, कुछ प्रोडक्ट्स और डिजीज के बारे में बातचीत करेंगे। आपने शुरुआत में एक बात कही थी प्रोबायोटिक, और मुझे लगता है हम में से बहुत सारे लोगों को पता होगा प्रोबायोटिक हमारे इंटेस्टाइन में मौजूद अच्छे बैक्टीरिया। और सर मैं चाहूंगा आप इसके बारे में थोड़ा सा ये बताएं कि सडनली ये शब्द हमें पिछले कुछ सालों में क्यों ज्यादा सुनने को मिल रहा है, क्या प्रॉब्लम हो गई है, और ऐसे में हमारा कौन सा प्रोडक्ट लोगों का इन जनरल ये कमी पूरी कर सकती है?
अशफाकुर जी, यदि मैं इस वर्ड को प्रोबायोटिक बोल रहा हूं तो ये बहुत छोटा लग रहा है लोगों को, ये रियल में छोटा लग रहा है आज के टाइम पे, पर अगले दस साल में इतना बड़ा वर्ड होगा कि आपके खाने में इसके बिना लोग जी नहीं पाएंगे। इसका रीजन मैं आपको बता रहा हूँ। लोग ना हमारे इस बॉडी को वेस्टर्न, बेसिकली वेस्टर्न कल्चर में आपको बता रहा हूँ, वेस्टर्न वेस्टर्न डेफिनेशन बता रहा हूँ कि ये बॉडी एक मशीन की तरह है कि इसमें लीवर है, इसमें हार्ट है, इसमें ब्रेन है। लोग इसको मशीन की तरह देखते हैं, पर मेरा एज ए साइंटिफिक इसको देखना बिल्कुल डिफरेंट है। ये मशीन नहीं है। मशीन के पुर्जे कहीं ना कहीं कोई कोई दूसरी कंपनी बनाती है, कहीं कोई दूसरी कंपनी बनाती है, तो वो फिट किए जाते हैं। मुझे ये बताओ कि आपका लीवर आया कहाँ से, कौन सी कंपनी ने बनाया? फादर से आया या मदर से आया?
तो, तो नेचुरल है, पेरेंट्स है,
आपका हार्ट कहाँ से आया? ये कोई पुर्जा फिट नहीं है।
करेक्ट।
आप देखेंगे ये जो दो, ये पूरी बॉडी मेरी आपकी किसी की भी पूरी बॉडी बनी है, ये दो सेल से बनी है। एक मदर का ओवा सेल था और एक फादर का स्पर्म सेल था। इनके इन्फ्यूजन से आ, ये क्या हुआ, एक जाइगोट बना, यानी कि दो सेल बन गई। ये इन्फ्यूज हुए दो सेल में बदल, दो से चार बनी, चार से आठ बनी, आठ से सोलह बनी, जैसे हम अपनी टीम में करते हैं ना, ऐसे ही हमारा आ, ये प्रोसेस बॉडी डेवलपमेंट होता है। अब उस सेल में एक डीएनए होता है, उस डीएनए पे कोड लिखा है कि कौन सा पोर्शन सेल का कौन सी चीज लीवर सेल बनाएगी, कौन सी सेल हड्डियों की सेल बनाएगी, कौन सी स्किन का कलर को कंट्रोल करेगी, कौन सा हेयर के कलर को कंट्रोल करेगी, कौन सा हार्ट को कंट्रोल करेगी। सो, सबसे यहाँ पे इंपॉर्टेंट चीज क्या है कि ये बॉडी में जो छोटी इकाई है ना, वो अपने आप में एक बॉडी है।
क्योंकि एक सेल से ही पूरी बॉडी बनाने की उसमें खासियत है, तो वो अपने आप में एक पूरी बॉडी है, उसी से ही पूरी बननी है।
करेक्ट।
तो हमारी जो ट्रिलियंस ऑफ सेल से बना हुआ शरीर जो है, उसमें हर सेल एक बॉडी की कैप बनाने की कैपेसिटी रखता है। तो हमारा सबसे बड़ा ये, अब ये आप ये ना मानिए ये एक मशीन है, मशीन नहीं है, ये एक सेल से बना हुआ एक, एक तरीके से कोऑर्डिनेट होके चीजों को बनाई गई है। एक सेल ने, सेल के एक पोर्शन ने, एक प्रोटीन ने लीवर से, लीवर की तरफ रुख मोड़ लिया, एक ने हार्ट की तरफ मुख मोड़ लिया, तो ट्रिलियंस ऑफ सेल बनके ये बनाती हैं बॉडी। अब ये बॉडी भी एक नेचर है। अब एक नेचर आपको फिजिकल दिख रही है जिसमें पानी है, जिसमें पहाड़ है, बर्फ है, वायु है। अब इनके साथ कनेक्ट कौन करवा रहा है मुझे बताइए? इनके साथ कनेक्ट करवा रहा है प्रोबायोटिक, क्योंकि ये कहां से आया है? ये आपकी मदर से नहीं आया है, ये आपके फादर से नहीं आया है, ये सदियों से हमारे साथ इन बैक्टीरिया ने जीना सीख लिया, इनका घर हम है। अब जो भी ये जहां से आए हैं, ये कहां से आएंगे? पेड़ से आएंगे, पौधे से आए होंगे, किसी फ्रूट से आए होंगे, दही से आए होंगे, ये आए हैं कहीं ना कहीं से। यदि ये जहां जिस एनवायरमेंट से आए तो वो नेचुरल था, वो फ्राई फूड नहीं था, फ्राई में तो जिंदा ही नहीं रहते, वो मैदा नहीं था। तो ये नेचर से आई हुई चीजें हैं। जब आप नेचुरल चीजें खाते हैं तो इनको अपना फूड मिल जाता है और इनको आइडिया हो जाता है बाहर क्या चल रहा है। क्योंकि अब सर्दी वाला बैक्टीरिया प्रोबायोटिक सर्दी में ज्यादा फ्लोरिश करेगा, सर्दी वाला फूड उसको देंगे तो उसका लजीज फूड है। मैं आपको जनरल भाषा में समझाने की कोशिश कर रहा हूं। सर्दी में अलग बैक्टीरिया, गर्मी में अलग बैक्टीरिया, तो इसलिए मौसम के अनुसार लोग खाना खाया करते, क्योंकि आपके अंदर भी एक दूसरी दुनिया है जो कि ट्रिलियंस ऑफ बैक्टीरिया है। ट्रिलियंस ऑफ बॉडी से शरीर बना, ट्रिलियंस ऑफ बैक्टीरिया और आपके फंगस आपकी बॉडी में जो आपको बेनिफिट दे रही हैं, बट उनको बाहर का जो फूड है वो अच्छे से नहीं खिला पा रहे, हम नेचुरल नहीं दे पा रहे हैं, तो वो भी डिस्टर्ब है। और हमारी बॉडी में हम ओनली ये सोचते पेट साफ करने का काम करते नहीं, आपके बीपी को भी कंट्रोल करते हैं, आपके न्यूट्रिशन को भी ये कंट्रोल करते हैं। अब जो हड्डियों में कैल्शियम बन, नहीं जा रहा है और हार्ट में जमा हो रहा है, नलियों में जमा हो रहा है, किडनी में ये स्टोन बना रहा है, ये किसकी कमी से?
वाह
आपके बैक्टीरिया अच्छे से काम नहीं कर रहे, आप नेचुरल फूड नहीं खा रहे हैं, तो आपका अंदर का सिस्टम वो है, आपका मूड जो है, आप लोगों ने सुना होगा कि पेट से ही दिमाग का कनेक्शन होता है। पेट यदि आपका खुश है तो दिमाग खुश है, यानी कि हमारा जो मूड है वो भी प्रोबायोटिक कंट्रोल करते हैं। जिसके अंदर प्रोबायोटिक नहीं है उसका मूड हमेशा स्विंग रहेगा। सो प्रोबायोटिक को अकेला इस तरीके से ना देखें, आने वाला कल जो है वो प्रोबायोटिक से भरपूर होगा मार्केट में, और इसमें आपको Ok Lifecare डे फर्स्ट से हर सप्लीमेंट में प्रोबायोटिक डाल के दे रहा है। इसका मतलब ये है कि आपके जो मोर जिसकी सबसे ज्यादा पॉपुलेशन है वैसे टाइप के स्पोर जो हैं उनके बीज जो हैं वो डाल दिए जाते हैं, अंदर जाके उनको एनवायरनमेंट मिलता है और वो फलरिश हो जाते हैं। आपके खाए पिए, आपके मूड को, आपके पेट साफ करने को, विटामिन के देने का काम, विटामिन बी ट्वेल्व देने का काम, इम्यूनिटी, इवन कैंसर की भी रोकथाम जो है ना वो प्रोबायोटिक अंदर से ही करते हैं। एंटी कार्सिनोजन पेप्टाइड ये बनाते हैं। एंटी कार्सिनोजन पेप्टाइड की मैं बात कर रहा हूँ। ये चीजें हम अपने सेशन में जनरली इसलिए नहीं कर पाते क्योंकि लोग साइंटिफिक बैकग्राउंड से नहीं होते, तो वो लोग सोचते हैं कि यार ये क्या नॉलेज आ गई। पर प्रोबायोटिक जैसे ट्रिलियंस ऑफ सेल है, ट्रिलियंस ऑफ नेचर आपकी बॉडी में है, सो इनका समावेश नहीं बनेगा तो बॉडी की सारी प्रक्रियाएं, फिजियोलॉजी, हार्ट बीट, डेफिशिएंसी, आपका डिटॉक्सिफिकेशन, ये सारी प्रक्रियाएं, लीकी गट एक बहुत बड़ी बीमारी आज। लीकी गट का मतलब है अंदर की आंतें हैं इतनी पतली हो जाती है कि आपका खाया पिया ब्लड में डायरेक्ट जा रहा है। अब जो अनडाइजेस्टेड मटेरियल ब्लड में डायरेक्टली जाएगा तो ऑटो इम्यून डिजीज का सबसे बड़ा रीजन यही है। आपके प्रोबायोटिक पूरे नहीं तो ऑटोइम्यून, ऑटोइम्यून का मतलब है अर्थराइटिस, सोराइसिस, ऐसी बीमारियां आपको जल्दी घेरने वाली हैं। सो ऑटोइम्यून डिजीज से बचाने का काम भी कौन कर रहा है? ये बाहर की, आ, ये क्योंकि आपकी गट की लीकी गट को भी कंट्रोल करते हैं, ये लेयर बना देते हैं और आपकी स्मूथनेस बढ़ जाती है और आपकी अंदर के डाइजेस्टिव ट्रैक को स्मूथ और मजबूत बनाने का काम ये करते हैं। तो आपको किससे बचा रहे हैं? ऑटोइम्यून डिसऑर्डर से भी बचा रहे हैं। सो इसके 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 लिए तो मैं यदि पूरा दिन भी बोलने का टाइम मिले, कैसे कैसे काम कर रहे हैं। मैं ऐसे इंस्टीट्यूट से पढ़ा, वहाँ पे प्रोबायोटिक पे बहुत ज़्यादा काम होता था, तो वहाँ पे मुझे इंटरनेशनल सेमिनार अटेंड करने का, इन पे बहुत सारे पढ़ने का, और जो हमारे कलीग इस पे काम करते थे उनके साथ बैठने से पाँच छः साल इसके बारे में समझ में आया कि प्रोबायोटिक, डाइटरी फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट तीन ऐसी चीजें हैं जो आपको सौ साल से ऊपर जिंदा रख सकती हैं। बट ये तीनों ये तीनों ही मिसिंग है, प्रोबायोटिक, आपका डाइटरी फाइबर और एंटीऑक्सीडेंट, और तीनों के तीनों मिसिंग है डाइट से।
वाओ
यही पहले की जनरेशन को, आज आप ओकिनावा स्टेट के बारे में रिसर्च चल रही है जापान में, नब्बे नब्बे साल की एवरेज लाइफ चलती है उनकी, नब्बे साल जीते हैं। उनकी डाइट में फर्मेंटेड एक सोयाबीन का टोफू होता है, उनकी डाइट में सिट्रस फ्रूट के रूप में एंटीऑक्सीडेंट होता है, उनके रूप में होल फूड डाइटरी फाइबर के रूप में होता है, और ओमेगा से भरपूर वो फिश को यूटिलाइज करते हैं। ये चार चीजें उनकी डाइटरी हैबिट्स की वजह से उनकी सौ साल की जिंदगी है। सो यही मैं आपको बताना चाहता हूँ। अस्थमा को भी रोकता है आपका, जो आपके अंदर जो एक तरीके से इन्फ्लामेटरी प्रोडक्ट जो बन रहा है वो पेट से होके जा रहा है।
वाओ
अब ये इन्फ्लामेशन को कंट्रोल कर रहे हैं, अस्थमा जैसी बीमारी ना होना, प्रोबायोटिक, पेट साफ ना होना, पेट की इकोसिस्टम सही ना होना, इनकी वजह से होता है। तो प्रोबायोटिक एक ऐसा एरिया है जितना भी आप उसको यूटिलाइज करेंगे और जितना उसको कमर्शलाइज करेंगे, आपको आने वाला कल और आपको मार्केट में आगे रखने वाला है। और मुझे लगता है कि एक राइट डायरेक्शन में हमारा movement by the grace of God, वो भगवान ने वो बैकग्राउंड दिया कि हम प्रोबायोटिक को डे फर्स्ट से ही यहाँ लेके आए, जिसकी जरूरत आज पूरे वर्ल्ड को है।
बहुत बहुत शुक्रिया। और मुझे बिल्कुल अंदाजा नहीं था एक प्रोबायोटिक इतना कुछ कर सकता है, दैट्स अमेजिंग। और ये हमारे बॉडी का, हमारे सिस्टम का एक हिस्सा है। तो
ये हमारा, हम सोचते हैं कि हमारी बॉडी में लीवर, इस प्रोबायोटिक हमारी बॉडी का अंग है, यदि ये नहीं होगा फंक्शन नहीं चल पाएगा। अंग है ये हमारी बॉडी का।
ये बहुत वैल्यूएबल इंफॉर्मेशन था। अभी तक हमें लगता था डाइटरी सप्लीमेंट, मिनरल्स, विटामिन सी होता है, लेकिन ये कंप्लीट तब होगा जब इसके साथ प्रोबायोटिक्स होंगे। और मुझे लगता है इसीलिए शायद हर्बो फूड के सारे प्रोडक्ट्स में प्रोबायोटिक डाला गया है।
इवन हम अपने हर्बोन्यूट्रीशिप में भी मैक्सिमम प्रोडक्ट में जिसमें डिलीवर किया जा सकता है उसमें डालते हैं, चाहे वो हमारा मील रिप्लेसमेंट एब्सोल्यूट हो या हमारा जो प्रोबायोटिक तो हम दे ही रहे हैं, उसमें एक क्रैनबेरी के साथ और एक बच्चों के लिए जो लेके आए हैं, वो वो एक आप ये मानो कि अपनी बॉडी में जिस अंग जो जो बॉडी पार्ट जो अंग मिस है वो आपके डिब्बे में है, उसको आप अपने अंग को डाल सकते हो, इंस्टॉल कर सकते हो, इंस्टॉल करके उसको प्रॉपर फंक्शनिंग में ला सकते हो।
एक बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। एक सब एक बहुत बेहतरीन फॉर्मूला आपने अभी बताया था कि 90 साल 100 साल अच्छे से जीने का हमें बहुत सारा एंटीऑक्सीडेंट, प्रोबायोटिक और डाइटरी फाइबर चाहिए। तो प्रोबायोटिक हमें पता चल गया हैप्पी लेडी का भी हम यूज कर सकते हैं। तो बेहतरीन एंटीऑक्सीडेंट डाइटरी फाइबर कौन सा लेंगे ताकि हम भी इतना लंबा जी सके फॉर एवरीवन?
बेरी फ्यूल इसमें मैं रिकमेंड करूंगा फर्स्ट उस पर।
जी।
दूसरे उस पर मैं जाना चाहूंगा सी बकथोन और एलोवेरा जूस के साथ। जो भी अपने जूसेज आ रहे हैं ये एंटीऑक्सीडेंट प्लस डाइटरी फाइबर आपको दे रहे हैं। अब आ, आपका प्रोबायोटिक वैसे भी पूरा हो सकता है यदि आप लगातार डाइटरी फाइबर को यूज करते हैं, क्योंकि बाहर से भी आप कुछ ना कुछ जो खा रहे हैं उसमें कहीं ना कहीं कोई बैक्टीरिया वायरस जो हमारे लिए अच्छा है, सॉरी मैं वायरस गलत बोल रहा हूँ, इसमें फंगस और बैक्टीरिया ऐसे जो हमारे लिए अच्छा है वो कहीं ना कहीं से आपके आ जाते हैं यदि आप फाइबर पूरा रखते हैं। पर फाइबर पूरा रखना, चिप्स में कितना फाइबर आपने कभी सुना है? जीरो फाइबर है आपका। यदि मैं बात करूं आपकी जो स्वीट्स खा रहे हैं उसमें कितना फाइबर है? जीरो फाइबर है। चाय पी रहे हैं इसमें कितना फाइबर है? जीरो फाइबर है। बट यहाँ पे आपका जो अस्वा कॉफी है वो सोल्यूबल फाइबर देता है अस्वा के रूप में, जो आपके गट बैक्टीरिया उसको यूटिलाइज करते हैं। और जो आंखों से नहीं दिखता उसका उसका फूड भी कितना कैसा होगा, सोल्यूबल फॉर्म में ज्यादा फूड है तो उसको आप जो इनसोल्यूबल है उसको फर्मेंट कर देते हैं। वो फर्मेंट करेंगे, फर्मेंटेशन के जो प्रोडक्ट निकलते हैं, फर्मेंटेशन का मतलब सीधा क्या है, दूध से जैसे दही बनती है, ऐसे हमारे जिस जो डाइजेस्ट नहीं होते बैक्टीरिया उसको खा खा के डाइजेस्ट करके आपको आपके स्टूल को स्मूथ कर देते हैं, आप आराम से कॉन्स्टिपेशन से बच जाते हैं, फ्रेश अच्छे से हो पाते हैं, पाइल्स जैसी बीमारी से बच जाते हैं, कोलाइटिस आपकी आईबीएस जो बाउल मूवमेंट है उसमें आप उसको आसानी से कर पाते हैं। तो ये सारी चीजें प्रोबायोटिक से होती हैं और प्रोबायोटिक को सोल्यूबल के साथ इनसोल्यूबल डाइटरी फाइबर मिलते हैं और ये आपके जूसेज में जो आपके बास्केट में इसमें भरपूर मात्रा में मिलते हैं, तो आप उसको यूटिलाइज करेंगे तो अच्छा फील करेंगे।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब। एक और हम लोग धीरे धीरे सेशन के एंड की तरफ जा रहे हैं। मुझे मेरा मन कर रहा है कि हम लोग और डिस्कशन करें, लेकिन टाइम अलाउ नहीं कर रहा है। फिर भी एक दो सवाल मैं जरूर पूछना चाहूंगा। अभी का जो हालत है, यानी डिजीज वाइज अगर हम देखें, डब्ल्यू एच ओ भी कहते हैं कि ज्यादातर नॉन नॉन कम्युनिकेबल डिजीज हो रहा है, लाइफस्टाइल डिजीज हो रहा है, और डायबिटीज के भी बहुत सारे कॉम्प्लिकेशंस। अगर हम इन डिजीज को देखें, diabetes, heart disease, cancer, arthritis वगैरह, इनके साथ कौन सा Ok Lifecare का सप्लीमेंट हम लगातार उन लोगों को दे ताकि वो जल्दी से ठीक हो, रिकवर करे, या फिर उनके खतरनाक डैमेजेस उनको ना हो? तो कुछ प्रोडक्ट्स थोड़ा सा ब्रीफिंग के साथ।
आ, मेरा मानना है डायबिटीज एक कॉम्प्लेक्स मेटाबॉलिक डिसऑर्डर है।
जी।
कॉम्प्लेक्स का मतलब है कि आप सिंगल चीजों के साथ नहीं जा सकते। आपको उसमें आप जैसे कोई भी आप सप्लीमेंट स्टार्ट करें, जब आपको लगता है कि मुझे ये पर्टिकुलर डिसऑर्डर है, तो सप्लीमेंट के साथ डाइट जो है, किस टाइप का आप खाना खा रहे हैं। आप फैट सोल्यूबल विटामिन खा रहे हो बट आपने तरबूज के ऊपर खा लिया तो वो <laughs> मैक्सिमम आपका बाहर निकल जाएगा। यानी कि आपको वो फूड का जो आप उस टाइम पे खा रहे हैं तो थोड़ा बहुत आप आपको नहीं मालूम तो किसी से पूछ लीजिए, गूगल कर लीजिए कि इस उस पर्टिकुलर चीज में मुझे क्या खाना चाहिए। तो आप डाइटरी सप्लीमेंट के साथ अपनी फूड की हैबिट्स को भी थोड़ा सा अल्टर करें, कंट्रोल करें और अप, अपने तरीके से उसको लेना स्टार्ट करें। थोड़ी एक्सरसाइज, डायबिटीज में डाइटरी हैबिट, एक्सरसाइज एंड आपका सप्लीमेंट और प्रॉपर आपकी उसकी सर्विलेंस और एक आदमी की जिम्मेवारी। डायबिटीज वाले में देखने को ये मिलता है कि लोग आ, इतने फ्रस्ट्रेट हो जाते हैं, उनका मूड ठीक नहीं रहता, उनको स्ट्रेस रहती है, एनर्जी लो रहती है, तो उनको एक आदमी ऐसा चाहिए जो उनकी इन चीजों को सर्विलांस पे रखे और वो उसको एक तरीके से मोटिवेट भी करे और उसका एक तरीके से फ्रेंड बन के रहे। घर में एक आदमी को आप जरूर ड्यूटी लगाएं, या आपके घर में कोई डायबिटीज पर्सन है तो आप उसके गाइड बन जाएंगे, तो उसके लिए आसानी होगी चीजों को यूटिलाइज करने में। But low GI food, low GI हमारा मील रिप्लेसमेंट शेक भी है हमारा। कुछ लोग पूछते हैं जी ये आ, मीठा है बेरी फ्यूल, तो क्या ये लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए? देखिए मीठे से प्रॉब्लम नहीं है, मीठे से प्रॉब्लम नहीं है। अब उसमें टोटल कैलोरी 30 एमएल में आपकी कितनी जा रही है, आपको क्या लगता है कि कितनी कैलोरी देता होगा? कैलोरी वर्सेस मैं स्टार्टिंग से बोल के चल रहा था, कैलोरी वर्सेस न्यूट्रिशन। जब आपकी कैलोरी ज्यादा हो जाएंगी, न्यूट्रिशन कम रह जाएगा, तो डायबिटीज होना लाजमी है,
सर यहाँ पे मैं कहना चाहूंगा, ज्यादातर लोग सवाल पूछते हैं कि ये ले सकते हैं, तब लोगों का उनका पूछने के तरीके से ऐसा लगता है कि ये मीठा है तो खा ही नहीं सकते, उनका इस तरह का।
राइट। तो, तो यहाँ पे यही इसी चीज को मैं कोट कर रहा हूं, कैलोरी इतना हो जाता है, न्यूट्रिशन इतना मिलता है, तब दिक्कत आती है।
जी
जब न्यूट्रिशन ज्यादा है और कैलोरी कम है, वो राइट फूड होता है किसी भी डायबिटीज या मेटाबॉलिक डिसऑर्डर के लिए। अब बेरी फ्यूल जो है वो कैलोरी में तो इतना ज्यादा है, एंटीऑक्सीडेंट, फाइबर, सॉरी न्यूट्रिशन में तो बहुत डेंस है, बहुत ज्यादा डेंस है, minerals, vitamins, antioxidant, dietary fibre, ये सारी चीजें मेडिसिनल वैल्यू जो रखती हैं, वो सारी चीजें इतनी भरपूर अमाउंट में उसमें। और कैलोरी क्या है, कैलोरी का परसेंट बहुत छोटा छोटा है और बिना कैलोरीज के आप जिंदा नहीं रह सकते। डायबिटीज वाले को कैलोरी तो चाहिए, पर कैलोरी को यूटिलाइज करना और एकदम से इतनी कैलोरी ले लेना कि उसका इंसुलिन से लेके उसकी जो सेंसिटिविटी के जो इशू भी है, व्हाटएवर जो भी जिसके कारण उसको डायबिटीज है, वो कहीं ना कहीं वो सिस्टम फेल हो जाता है और वो कैलोरी, एक्स्ट्रा कैलोरी ब्लड में घूमती है और उसी को हम डायबिटीज बोलते हैं। ये एक्स्ट्रा कैलोरी नहीं है, ये एक्स्ट्रा न्यूट्रिशन है, कैलोरी कम है। तो आप कोई भी डायबिटीज वाला है इसको अच्छे से यूटिलाइज करने को बोलो, क्योंकि आपकी डायबिटीज भी कंट्रोल होती है। आप गूगल करना कैसे आपके प्रोबायोटिक टाइप टू डायबिटीज को खत्म करते हैं, आपके प्रोबायोटिक डायबिटीज को भी कंट्रोल करते हैं, इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाते हैं। इसमें बहुत सारी रिसर्च हैं, पब्लिकेशंस हैं। तो आप कैलोरी कम ले रहे हैं, छोटी अमाउंट में कैलोरी है और बड़ी अमाउंट में न्यूट्रिशन है। जो बॉडी की जरूरतें हैं वो ज्यादा हैं और जो बॉडी की जरूरत नहीं है वो कम में है। सो लो जीआई है, हाई न्यूट्रिशन है। So berry fuel is very important for everyone, चाहे वो कार्डियक है, चाहे वो स्किन ठीक करना चाहता है, लीवर ठीक करना चाहता है, डायबिटीज को कंट्रोल करना चाहता है, ब्रेन को ठीक रखना चाहता है। तो मैंने बता दिया छोटा इंजन सेल, और सेल के लिए सबसे अच्छा पता था fibre, probiotic, antioxidant, vitamins, minerals. आपको बेरी फ्यूल में सारी चीजें मिल रही हैं। प्रोबायोटिक आप आ, कहीं ना कहीं थोड़े बहुत तो हर किसी की बॉडी में होते हैं, फाइबर मिलेगा और वो बेरी वाला फाइबर मिलेगा जो डिलीशियस फूड होता है प्रोबायोटिक के लिए, तो वो एकदम से फल रिस्क करेंगे, राइट। दूसरा आता है आर्जिनाइन भी मीठा है, बट वो कैलोरी में नहीं है, वो न्यूट्रास्यूटिकल है, यानी कि फूड का पार्ट है, वासोडाइलेशन इफेक्ट है, इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ाता है। मीठा है पर मेरा, जैसे आता ना कुरकुरे का, टेढ़ा है पर मेरा है, मीठा है पर डायबिटीज वाले का भी है वो, उससे कैलोरी नहीं आ रही है, उससे आपको बेनिफिट मिल रहा है, आपकी हर सेल तक ब्लड पहुंच रहा है, हर सेल तक कैलोरी, कैलोरी पहुंच रही है, माइटोकॉन्ड्रिया तक कैलोरी पहुंच रही है, इंसुलिन की सेंसिटिविटी को बढ़ा रहा है, तो डायबिटीज को कंट्रोल करने का डायरेक्टली इनडायरेक्टली वे से वो काम करता है, राइट।
जी
सो यहाँ पे आ, एक बंदी का सर्विलेंस लेना घर में, एक बंदा उसके साथ जरूर जुड़े। दूसरा उसकी डाइटरी हैबिट्स, दिन में लो जीआई फूड खाए वो, आ, थोड़ी कैलोरी कट करे, refined sugar, refined a oil, refined आपका आटा, इन चीज़ों को का परहेज करे। और साथ में एक मील आप रिप्लेस करें अपना आ, किससे, जो अपना एब्सोल्यूट मील है वो भी न्यूट्रिशन ज़्यादा है, कैलोरी कम है, फाइबर भी है उसमें, प्रोटीन भी है उसमें, और साथ में विटामिन मिनरल्स के साथ प्रोबायोटिक भी कंप्लीट है एक तरीके से, राइट। अब जैसे हर्बल जो चीज़ें हैं, कोई भी अदर आप जैसे त्रिफला है, कॉन्स्टिपेशन रहती है तो त्रिफला यूज कर सकते हैं, आंवला यूज कर सकते हैं, एलोवेरा यूज कर सकते हैं, जे फंक्शनल जूस जो आपकी पूरी बॉडी को रिजोनेट करने का काम, डिटॉक्सिफिकेशन करने का काम करता है। Ok fitness में उसमें एक बहुत अच्छा ऑप्शन है और ऑलमोस्ट सेम टाइप की चीज़ें ही आपको वेट मैनेजमेंट में चाहिए, लो जीआई वाली चीज़ें आपको चाहिए। आपको कार्ब कम करना है, प्रोटीन, फैट और विटामिन, मिनरल्स और फाइबर को ऊपर बढ़ाना होता है और कार्ब को कम करना होता है, ये आप उसमें ले सकते हैं। आर्थराइटिस में मेरा मानना है कि प्रोबायोटिक जरूर तीन महीने स्टार्ट करें, फाइबर लेना स्टार्ट करें और साथ में आप आ, हमारी जिंजर की टैबलेट आती है, जिंजर है, आंवला है, साथ में आ, हमारा करक्यूमिन है, और लगता है आपको आ, इसमें साथ में आप जॉइंट जिम ऐड ऑन कर सकते हैं ऑर्थोमेगा के साथ, यदि आपको लगता है कार्टिलेज की भी प्रॉब्लम है। सो इस तरीके से आप मैनेज कर सकते हैं और बहुत सारी ट्रेनिंग यूट्यूब पे भी पड़ी हैं और आगे भी हम करते रहेंगे जिसमें आप इन चीज़ों को ज़्यादा अच्छे तरीके से जान पाएंगे। अब जैसे जैसे कैंसर जैसा आ, कोई किसी को लगता है कि उसका फर्स्ट ग्रेड का है, फर्स्ट ग्रेड में तो मुझे लगता है यदि आपने एक महीने इंटरमिटेटिंग फास्टिंग कर लेते हैं आप, देखिए मैं हमेशा बोलता हूँ वीक में एक फास्ट जरूर रखा करें, कैंसर से बचाएगा, ऑटोइम्यून डिजीज से बचाएगा, डायबिटीज से बचाएगा।
बहुत बहुत शुक्रिया डॉक्टर साहब।
कुछ ना खाना भी आपको बीमारी से बचा सकता है, राइट। सब लोग पूछते क्या खाना चाहिए, मैं कहता हूँ एक वीक में एक दिन कुछ भी नहीं खाना चाहिए, ये एक नई डाइट है आपके लिए, राइट। सो आपको इन बीमारियों से बचा सकता है। इंटरमिटेटिंग फास्टिंग आप जरूर करें। कैंसर वाले जैसे केस में फर्स्ट स्टेज में तो वैसे ही खत्म हो जाएगा, सेकंड में गया करक्यूमिन है, गैनोडर्मा है, चाहे आप कोई भी इलाज लेते हो आप इनको जरूर ले। बेरी फ्यूल है, इसको आप जरूर ले, आपको कैंसर प्रिवेंशन, एंटी कार्सिनोजन, इन सारे इफेक्ट को आपको देखने को इनसे मिलेगा पावरफुल एंटीऑक्सीडेंट से।
थैंक यू डॉक्टर साहब, आपने डिजीज के बारे में बताया, उससे रिलेटेड बहुत सारे प्रोडक्ट्स के बारे में बताए। अभी लास्ट सवाल मैं आपसे पूछना चाहूंगा क्योंकि हम लोग काफी टाइम ले चुके हैं आपका, and thank you so much कि लोग भी अभी तक बहुत सारे सवाल यहाँ पे हैं। मैं माफी चाहूंगा आप सबका सवाल का जवाब आज नहीं दे पाएंगे, बट मैंने नोट कर लिया। धीरे धीरे जैसे जैसे हम लोग इस सेशन को कंटिन्यू करते जाएंगे करते जाएंगे इन सवालों को भी कवर करेंगे। Sir, as an expert of this field, फूड एंड न्यूट्रिशन का एज एन एक्सपर्ट होने के नाते and at the same time as a business point of view से आप ये डाइटरी सप्लीमेंट और न्यूट्रास्यूटिकल के इंडस्ट्री का फ्यूचर क्या देखते हैं, and as an Ok Lifecare distributor हमारी पोटेंशियल क्या है in coming 10 to 15 years?
मैं वही बता रहा हूँ, जैसे आपकी मोबाइल जरूरत बन गई है, ऐसे ही आपकी सप्लीमेंट भी आज जरूरत बन गई है। आज मुझे लगता है हर किसी के फोन में एक डॉक्टर का नंबर है। मुझे लगता है कि हर किसी के उसमें किसी का नंबर होगा जो हेल्थ एक्सपर्ट होगा। सो, आपको आने वाले कल में यदि आपको आ, जो प्रॉब्लम है इंसानों की वो है डिसऑर्डर्स, डेफिशिएंसीज, यानी कि, और ये अब आ, आ, दो, आ, दो तरीके से डबल टू फोल्ड वे में ये बढ़ता जा रहा है। टू फोल्ड वे क्या है? एक तो मोटे, ऊपर से कमी, तो शरीर भारी, अंदर से खोखला। तो हमारे लिए सबसे बड़ा चैलेंज आज की जनरेशन के लिए क्या है कि अपनी डेफिशिएंसी को पूरा करें और शरीर, शरीर को स्लिम रखें। सब कोई, हर कोई स्लिम दिखना चाहता है। वह इंसान बड़ी अजीब सी चीज है, जब खेत में काम करते थे तो वो हेल्दी दिखना चाहते थे, आज हम काम नहीं करते, करना करते तो हम आज स्लिम दिखना चाहते हैं। सो सेम लाइक दैट कि आपको आने वाला जो कल है न्यूट्रिशनल इंडस्ट्री का एक सुनहरा युग होने वाला है। अनफॉर्चुनेटली मैं इसको बोलूंगा, अनफॉर्चुनेटली है क्योंकि नेचर से दूर रहेंगे तो नेचर से कोई ना कोई मिलवाने वाला। अब घर से दूर रह रहे हैं तो कौन मिलवा रहा है? फोन हमें मिलवा रहा है। अब नेचर से दूर रहेंगे तो फूड सप्लीमेंट आपका पार्टनर बन सकता है, आपका हेल्थ पार्टनर बन सकता है। आने वाले टाइम में इमरजेंसी सर्विसेज में ही डॉक्टर काम आने वाले हैं, नहीं तो आपको डेली लाइफ में काम आने वाली चीज आपका नेचर है, आपकी नेचुरल चीजें हैं और साथ में आपकी दिनचर्या है और आपका फूड सप्लीमेंट आपका पार्टनर बन सकता है। और आप इस इंडस्ट्री को अपनाएं या ना अपनाएं, ये लोगों की जिंदगी को में आ चुकी है और आने वाले टाइम में बहुत बड़ा इसमें काम होने वाला है। फंक्शनल फूड से लेके पैक फूड आप देख रहे हैं, पैक फूड में भी आज जूस आने लगे। पहले हमारे हम बच्चे होते थे तो उस टाइम पे कार्बोनेटेड ड्रिंक्स ही आती थी, आज उसके बाद माजा आई, माजा के बाद जूस आया, जूस के बाद भी आप केमिकल फ्री, आप रो जूस, ये जूस, फंक्शनल जूस, त्रिफला जूस, आंवला जूस, अब इसमें कैटेगरी आने स्टार्ट होगी, स्पेशलाइजेशन आना स्टार्ट हो गया। तो ये किस तरफ इशारा कर रही है? पहले ओनली बॉडी एक्सरसाइज होती थी या फिजिकल वर्कआउट आपका वैसा होता था एथलेटिक्स वाला, आज आपके जिम आ गए हैं, जिम के बाद स्ट्रेचिंग वाले, योगा वाले। सो ये सारी चीजें इंडिकेट कर रही है कि इंसानों की जिंदगी में फूड सप्लीमेंट एक बहुत बड़ा रोल प्ले करने वाला है, लोगों की समस्याओं को दूर करने का एक साधन बनने वाला है। क्या आप इस इंडस्ट्री को वेलकम करना चाहते हैं या नहीं करना चाहते? It is up to you, but ये इंडस्ट्री हर इंसान को वेलकम कर रही है। इसके बिना जीना एक तरीके से मुश्किल होता जाएगा। सो मेरा यही आप लोगों से आग्रह है, थोड़ा सा जी जान से इस इंडस्ट्री को चार पांच महीने हेल्थ की नॉलेज को, फूड की नॉलेज को, डाइजेशन को, बेसिक सी ट्रेनिंग जो हम प्रोवाइड कर रहे हैं या यूट्यूब के माध्यम से आज आसानी से आप बहुत सारी इंफॉर्मेशन ले सकते हैं, गूगल के माध्यम से ले सकते हैं। इसमें तीन से छः महीने इसको इंफॉर्मेशन गैदरिंग से लेके लगा दीजिए और अपने बिजनेस को तन मन धन से जो आपके न्यूट्रास्यूटिकल्स वाले प्रोडक्ट हैं उनको जरूर प्रमोट करें। आपका आने वाला सुनहरा पल हो सकता है, फाइनेंशियल फ्रीडम हो सकती है, खुद की हेल्थ, फैमिली की हेल्थ, अपनी सोसाइटी की, समाज की, और एक हेल्दी इंडिया और फिट इंडिया जो आज हमारी गवर्नमेंट भी इस मुहिम को चला रही है, खेलो इंडिया फिर फिट इंडिया, ये इशारा कर रही है कि किस तरफ ये विश्व बढ़ रहा है, किस तरफ ये इंडिया बढ़ रहा है, किस तरफ आपका परिवार जा रहा है, किस तरफ आप खुद जा रहे हैं। ये मुझे नहीं लगता आप सोचने का कोई एक टॉपिक रह गया है। अभी इस, इसको दोनों हाथों से अपॉर्चुनिटी को ग्रैब करने का टाइम आ गया है। क्या हम अपनी हेल्थ, अपने समाज की हेल्थ, अपने परिवार की हेल्थ और अपनी पॉकेट की हेल्थ को आगे लेके जाना चाहते हैं तो न्यूट्रास्यूटिकल इंडस्ट्री में करियर बनाना मुझे लगता है एक बहुत अच्छी अपॉर्चुनिटी हम सब लोगों के लिए है।
थैंक यू सो मच और बहुत अच्छा सेशन रहा। मुझे लगता है हम लोगों ने इस सेक्टर का, इस इस इंडस्ट्री का कैटेगरी ऑफ प्रोडक्ट्स के बारे में बहुत सारी इंफॉर्मेशन ली, मैन्युफैक्चरिंग से लेकर प्रोडक्ट का रिजल्ट से लेकर उसके पीछे साइंस, उसके पीछे का टेक्नोलॉजी, उसका फ्यूचर और हमारा नाता इनके साथ कैसे आ, आ, होने वाला है। क्योंकि जैसे आपने कहा, मुझे भी लगता है कि आने वाले कुछ टाइम पे आ, हम चाहे या ना चाहे हमें सप्लीमेंट, डाइटरी सप्लीमेंट लेना ही पड़ेगा, चाहे किसी भी तरीके से हो, बीमार हो, नॉर्मल हो। और हम फॉर्चुनेट है कि उस वक्त से पहले हम इसके साथ जुड़े हैं और इस तरह के सेशन के सेशन के बदौलत हम अच्छे अच्छे लोगों तक बेहतरीन नॉलेज पहुंचा सकते हैं, समाज को अवेयरनेस दे सकते हैं और लोगों को खतरनाक बीमारियों से प्रिवेंट कर सकते हैं। तो मैं चाहूंगा आप सारे लोग एक बार चैट बॉक्स में Dr Vikrant के लिए कोई भी मैसेज ड्रॉप करना चाहते हैं, हाउ वाज द सेशन, आप कुछ भी एक्नॉलेजमेंट, कोई भी फीडबैक देना चाहते हैं दे सकते हैं। और मैं पर्सनली बहुत बहुत शुक्रगुजार हूँ आपका सर, इतना सारा बातचीत करने का मौका मिला, आई लव्ड इट. और बहुत सारी knowledge.
Thank you so much, thank you so much Ishfaqur ji. मैं भी आपका बहुत दिल से थैंक यू बोलना चाहता हूं कि ये वन वे कम्युनिकेशन नहीं हो सकता था दो लोगों के बीच में, क्योंकि आप भी मोर ओवर इसी फील्ड से हैं, तो मैं आपको सैल्यूट भी करना चाहूँगा। इस इंडस्ट्री को आप भी सींच रहे हैं अपनी नज़रों से, अपने एक्सपीरियंस से। So thank you so much आज इस सेशन को कंडक्ट करने के लिए। और जितने भी लिसनर हमारे सुन रहे हैं, आप जरूर जो सप्लीमेंट को नहीं जानते कैसे यूज करना है, इस सेशन को जरूर अपने शेयर करें अपनी टीम में। ये यूट्यूब पे Dr Vikarant Narwal का एक छोटा सा चैनल है, आ, वैसे तो कमर्शलाइज चैनल नहीं है, आप लोगों के लिए रहता है कि क्योंकि आज का डिस्कशन मैं भी डिसाइड नहीं करा कि मुझे क्या बोलना है, क्योंकि ये सारी चीजें होती है, सामने वाला क्वेश्चन क्या पूछेगा, किस तरीके से सेशन चलेगा, तो ये नेचुरल चीजें हैं, ये कोई आर्टिफिशियल चीजें नहीं है। तो इसको जरूर आप साझा करें अपनी टीम में और चैनल के माध्यम से अपना इंफॉर्मेशन को जरूर अपडेट करते रहें। Thank you so much, love you all, जय हिंद, जय Ok Lifecare, नमस्कार।
अगले वेडनेसडे का बेसब्री से इंतजार करेंगे या फिर ट्यूसडे का जब भी हो। और मैं सारे दर्शकों से, हमारे लीडर्स, डिस्ट्रीब्यूटर से रिक्वेस्ट करूंगा कि इस सेशन को हम लोग जितना हिट करेंगे उतना फील्ड में आपका जो कैपेसिटी है, आपका पोटेंशियल, आपका रिस्पॉन्स है, ज्यादा बढ़ेगा। तो अगले हफ्ते फिर से आपसे मुलाकात।